ना नमस्कार होगा, ना स्वागत होगा, ना हेडलाइंस पढ़ी जाएंगे। आज सीधा सवाल होगा और सवाल ये कि news eleven Bharat के वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी को dhanbad police ने क्यों गिरफ्तार किया है। बड़ी खबर हम आपको इस वक्त बता रहे हैं, dhanbad police ने गिरफ्तार किया है अरूप चटर्जी को। वरिष्ठ पत्रकार news eleven अरूप चटर्जी को आखिर गिरफ्तार क्यों किया है? Ranchi के कांके आवास से उन्हें गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तारी से पहले आखिर क्यों नहीं भेजा गया नोटिस? बड़ा सवाल ये कि रात के अंधेरे में क्यों बिना नोटिस के उनके घर पहुंचती है dhanbad police और उन्हें गिरफ्तार किया जाता। आखिर गुनाह क्या था उनका? क्या इतने बड़े अपराधी थे वो कि रात के अंधेरे में उन्हें गिरफ्तार किया जाता है? अरूप चटर्जी की गिरफ्तारी news eleven की ओर से jharkhand में चल रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम चलाना तो नहीं है। जिस तरीके से news eleven Bharat लगातार सच दिखा रहा है, सवाल पूछ रहा है, क्या उसे दबाने की यह कोशिश तो नहीं है? dhanbad police ने आखिर क्यों गिरफ्तार किया है, यह dhanbad police को बताना चाहिए। ठीक है, आपने एक मामला दर्ज किया, किसी के कहने पर दर्ज किया, कोल माफियाओं के सिंडिकेट के साथ मिलकर किया हो, लेकिन नोटिस तो आप देते। बिना नोटिस के आखिर यह कार्रवाई कैसे हुई? news eleven Bharat ये बड़ा सवाल पूछता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है, और ऐसा होगा ही शायद, कि कोयला तस्करी और अवैध माइनिंग के खिलाफ आवाज उठाना गुनाह हो गया हो। एस एस पी साहब के लिए बड़ा सवाल ये news eleven Bharat का राज्य के हित में, jharkhand वासियों के हित में आवाज बुलंद करना गुनाह हो गया हो और इसलिए इस आवाज को दबाने की कोशिश की गई dhanbad police की ओर से, एस एस पी की ओर से। news eleven Bharat ने धनबाद के शिवम हार्डकोक की ओर से अवैध तरीके से कोयला बेचने की खबर दिखाई थी, बिना अनुमति कोयला प्राप्त करने और बिना चालान बेचने की खबर दिखाई थी। बजाय उस पे कि शिवम हार्डकोक पर कार्रवाई होती, dhanbad police ने news eleven के वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी पर ही कार्रवाई कर डाली। ये dhanbad police की कौन सी कार्यप्रणाली है, ये सोचने वाली बात है, समझने वाली बात है कि आखिर dhanbad police ने ऐसा किया क्यों होगा। अंदाजा आप लगा सकते हैं जिस तरीके से पूरे कोयलांचल में लगातार धड़ल्ले से कोयले की तस्करी जारी है, कोल माफिया हावी है, कोयले की चोरी जारी है, तो ऐसे में जब कोल चोरी से जुड़ी खबरें हमने दिखाई तो dhanbad police ने कार्रवाई क्यों की होगी, आप सहज अंदाजा लगा सकते हैं। शिवम हार्डकोर्ट पर कार्रवाई की जगह एक पत्रकार पर आखिर कार्रवाई क्यों की गई है, यह सबसे बड़ा सवाल है। news eleven Bharat हमेशा भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम चलाता रहा है। हमने मुहिम चलाई, अपनी ड्यूटी निभाई, लेकिन उस ड्यूटी के जरिए जब हमने सच को दिखाया, अपने उस ड्यूटी के हमने ड्यूटी की, हमने सच दिखाया, तो सच की शाबाशी के बजाय उन्हें गिरफ्तार किया गया। जी अरूप चटर्जी को गिरफ्तार किया गया है और इसीलिए लगातार हम ये सवाल आपसे पूछ रहे हैं, धनबाद एसएसपी आखिर करना क्या चाहती है? क्या कोयला माफियाओं का साथ देना चाहती है या सच का साथ देना चाहती है? लेकिन फिलहाल धनबाद एसएसपी और dhanbad police से यह सवाल बना हुआ है कि आखिर वो किसके साथ है? क्या वो रक्षक है जनता की, jharkhand के लोगों की, कोयलांचल वासियों की, या फिर वो माफियाओं के साथ में है? कम से कम आज की कार्यप्रणाली तो बिल्कुल ऐसी नजर आती है। रात के अंधेरे में, रात के अंधेरे में उस वक्त जब लोग सो रहे होते हैं, उस वक्त जब अरूप चटर्जी अपने बेडरूम में सो रहे थे, उस वक्त पुलिस पहुंचती है, मानो किसी बड़े माफिया को, मानो किसी बड़े आतंकी को, मानो किसी बड़े अपराधी को वो गिरफ्तार करने पहुंची थी। दल बल के साथ में, लाल लश्कर के साथ में, बहुत सारे हथियारबंद सिपाही, बहुत सारे हथियारबंद पुलिस के साथ में पहुंचती है और रात के अंधेरे में उठाया जाता उन्हें। सवाल सबसे बड़ा यही कि अगर आप सही होते, अगर आपको ये पता होता कि अगर अरूप चटर्जी ने कोई गलती की है तो आप कानूनी प्रक्रिया के तहत नोटिस भेजते, पक्ष जानने की कोशिश करते और फिर अदालती प्रक्रिया होती और तब आप पकड़ते। लेकिन एसएसपी ने रात के अंधेरे में, रात के अंधेरे में उस वक्त जब अरूप चटर्जी सो रहे थे, उन्हें गिरफ्तार किया। कोयले की तस्करी और अवैध माइनिंग के खिलाफ हमेशा आवाज हमने बुलंद की है और वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी लगातार इस बात को कहते रहे हैं कि धनबाद को क्या कहें, धनबाद में कोयला माफिया किस कदर हावी है, jharkhand को बिकने नहीं देंगे, धनबाद के कोयले को बिकने नहीं देंगे, कोयला माफियाओं की चलने नहीं देंगे, धनबाद के लोगों को, कोयलांचल वासियों को उनका हक मिले, ये कोशिश हमेशा news eleven Bharat करता रहा, अरूप चटर्जी करते रहे और इसी का सिला शायद यहां पर एसएसपी की ओर से दिया गया है। आखिर धनबाद जिला प्रशासन की ओर से भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई की जगह एक पत्रकार पर कार्रवाई क्यों हुई है, यह बहुत बड़ा सवाल। गिरफ्तारी के पीछे धनबाद जिला प्रशासन और भ्रष्टाचारियों की मिलीभगत तो नहीं है। धनबाद जिला प्रशासन की कार्रवाई से news eleven Bharat डरने वाला भी नहीं। हम डंके की चोट पर आज कह रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं कि इस कार्रवाई से news eleven Bharat झुकने वाला नहीं है, दबने वाला नहीं है, डरने वाला नहीं है। भ्रष्टाचारियों के खिलाफ news eleven Bharat आगे भी यूं ही मुहिम चलाता रहेगा, क्योंकि हम हमेशा सच दिखाते हैं, डंके की चोट पर दिखाते हैं। news eleven Bharat के भ्रष्टाचार को खत्म करना की मुहिम को अंजाम तक पहुंचाएगा news eleven Bharat. C M hemant soren से मामले में उचित कार्रवाई करने के लिए हम अपील करते हैं। news eleven Bharat अपील करता है, भ्रष्टाचारियों की जगह एक पत्रकार की गिरफ्तारी आखिर क्यों हो रही है? jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren से मामले में उचित कार्रवाई करने के news eleven Bharat अपील करता है।
हमें news11bharat को मुख्यमंत्री hemant soren से बहुत आस है और हम अपील करते हैं कि इस मामले में भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई की बजाय जिस तरीके से dhanbad police ने, जिस तरीके से एस एस पी ने कार्रवाई की है news11bharat के वरिष्ठ पत्रकार के खिलाफ अरूप चटर्जी पर, वो उस मामले में मुख्यमंत्री hemant soren संज्ञान ले कि आखिर चौथे खंबे को इस तरीके से बेइज्जत करना या इस तरीके से कार्रवाई करना क्या dhanbad police की फितरत में शुमार हो गया है। ये बड़ी खबर हम इस वक्त आपको बता रहे हैं और एक अपील है। और अब तमाम दर्शकों से जो news11bharat को पसंद करते हैं, जिन्हें news11bharat पर भरोसा है, हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे साथ खड़े हो और news11bharat के इस लड़ाई को अब हमें आगे लेकर चलना है, आगे बढ़ाना है। हमें सच को जीतते हुए देखना है, क्योंकि हम सच दिखाते हैं, सच को जीतते हुए देखना है। हमें हराना है उन तत्वों को जो सच को दबाने के फिराक में रहते हैं, सच को दबाते रहते हैं, कोल माफियाओं के साथ खड़े होते हैं, अपराधियों के साथ खड़े होते हैं और अपनी दुकान चलाते रहते हैं। हमें उस सच को दिखाने वाले news11bharat को जिताना है। तो देखिए एक किस तरीके से एक पत्रकार के साथ में ऐसा होता है, वो भी रात के बारह बजे। जी हां, रात के बारह बजे, रात के वक्त अंधेरे में। अगर dhanbad police को यह पता था कि आप किसी को गिरफ्तार करने जा रहे हैं, एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार करने जो कि वरिष्ठ पत्रकार है, जो कि आवाज है, मुखर आवाज jharkhand वासियों की, तो उसके लिए आपको रात के अंधेरे में आने की जरूरत क्यों थी? आप हुक्म का तामिला करते, वारंट आपके पास था, आप नोटिस देते, पहले बताते, दिन के उजाले में करते। आखिर रात के वक्त में, रात के अंधेरे में इस तरीके से आने की वजह क्या थी? क्या वजह थी कि आप रात के अंधेरे में रात को बारह बजकर पंद्रह मिनट पर आप पहुंचते हैं उनके आवास पर, अरूप चटर्जी के आवास पर रात के अंधेरे में? उस वक्त जब अरूप चटर्जी अपने बेडरूम में होते हैं, अपने शयन कक्ष में सो रहे होते हैं, उस वक्त आप पहुंचते हैं, अपने परिवार के साथ होते हैं, उस वक्त आप पहुंचते हैं, आपके बच्चे के साथ होते हैं, उस वक्त आप पहुंचते हैं और उन्हें गिरफ्तार करते हैं। उन्हें वक्त तक नहीं देते कि आखिर क्यों, किस वजह से उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है, क्योंकि जानकारी नहीं थी। अगर आपने केस दर्ज किया था, अगर आपके पास वारंट था, तो आप उसे प्रस्तुत करते, आप नोटिस देते, आप पक्ष जानते और उसके बाद फिर आगे की कार्रवाई करते। लेकिन आपने मौका नहीं दिया, आप सीधे सीधे पहुंचे, ना जाने किसके कहने पर, किसके दबाव में, कि ऐसा लग रहा था मानो कि ये आखिरी वारंट हो, ये कोई आखिरी वारंट हो dhanbad police के पास, उसके अलावा कोई काम ना हो, वो आखिरी गुनाह किसने किया हो, अरूप चटर्जी ने किया हो, और उसी वारंट के तामिले के लिए आप पहुंच जाते रात को बारह बजे, मानो धनबाद में सब कुछ जब साफ साफ हो चुका है, धनबाद अपराध मुक्त हो चुका है, धनबाद के तमाम माफियाओं को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। अब एक आखिरी केस था, एक आखिरी केस था वो बचा हुआ था अरूप चटर्जी के नाम से, और उसी तरीके से आप गिरफ्तार करते हैं। तो बहुत सारे सवाल यहां पर खड़े होते हैं कि आखिर dhanbad police ने किसके कहने पर, किसके दबाव में क्यों ऐसा किया होगा? dhanbad police आखिर किसके साथ है? क्या माफियाओं के साथ में है, गुंडों के साथ में है, अपराधियों के साथ में है? आखिर किसके साथ है dhanbad police? एस एस पी साहब से सवाल लगातार हमारा बना रहेगा कि ऐसा तो नहीं है कि dhanbad police ने अपना जो ग्राफ होता है क्राइम का एकदम शून्य कर दिया है। जितने भी मामले लंबित थे, जितने भी कांड धनबाद में हो चुके, सब हो चुका था खत्म, और अब ये आखिरी ये आखिरी कांड रह गया था, इसका उद्भेदन करना था, इसका पर्दाफाश करना था, और उसके पर्दाफाश करने के लिए आप रात के बारह बजे अरूप चटर्जी के घर पर पहुंचते हैं और वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी को आप गिरफ्तार करते हैं। आखिर किस वजह से, ये बहुत बड़ा सवाल है, किस वजह से आप खड़े होते हैं? हमें हमें लेकिन पूरी उम्मीद है कि जिस तरीके से हम सच दिखाते रहते हैं, हम हमेशा न्याय पाने के लिए लोगों की आवाज बनते रहते हैं, वो न्याय हमें भी मिलेगा। उस न्याय के लिए मुख्यमंत्री hemant soren से हम उम्मीद लगाए बैठे हैं। हमें आस है, पूरी आस है कि एक ईमानदार मुख्यमंत्री के राज में कम से कम news eleven Bharat के साथ तो ऐसा नहीं होगा जो हमेशा सच दिखाता रहा है, जो लोगों के लिए लड़ता रहा है, लोगों की आवाज बनता रहा है, लोगों के लिए मुखर रहा है, सिस्टम में जो खामियां है उसको दिखाता रहा है, बताता रहा है। इसलिए हमें तो डर कम से कम नहीं है। लेकिन जिस तरीके से यह सब कुछ हुआ, और हम तैयार भी हैं, हमें न्यायपालिका से भी पूरी उम्मीद है, न्यायपालिका पर भी पूरा भरोसा है, हम पूरी तरह से उम्मीद करते हैं कि हम जीतेंगे, जब हम वहां पहुंचेंगे जीतेंगे। लेकिन सवाल, और ये सवाल जो है वो इस कार्यप्रणाली से जुड़ा हुआ है कि एक अपराधी की तरह, एक क्रिमिनल की तरह आखिर कैसे गिरफ्तार किया गया। dhanbad police से यह सवाल है कि क्या dhanbad police के पास क्या कोई ये आखिरी केस रह गया था? क्या dhanbad police ने अपराध मुक्त बना लिया अपने धनबाद को, कोयलांचल को? वहां सारे गुंडे जेल में जा चुके हैं, सारे मामलों में न्याय हो चुका है। क्या ये आखिरी ये आखिरी कोई केस था जिसमें गिरफ्तारी किया जाना बहुत जरूरी हो गया था? इतना जरूरी कि रात को बारह बजकर पंद्रह मिनट पर आप किसी को सोते वक्त में पहुंचते हैं, जगाते हैं और उसे गिरफ्तार कर लेते हैं, बिना ये बताए, बिना ये दिखाए कि क्यों गिरफ्तारी हो रही है, बिना पूर्व किसी सूचना के आप पहुंच जाते हैं। तो ये बहुत बड़ा सवाल, ये सवाल dhanbad police से, एस एस पी से कि आखिर किस बिना पर, किस गुनाह के लिए ये कार्रवाई की गई।
सुर्खियां हमारे पास, ना कोई ब्रेकिंग न्यूज हमारे पास, ना ही नमस्कार है, ना ही स्वागत है। सवाल है, सवाल, बहुत सारे सवाल जिसका जवाब हम अब ढूंढ रहे हैं, जानना चाह रहे उसका जवाब आखिर क्या है। यह जवाब देना है dhanbad police को, यह जवाब देना है एस एस पी धनबाद को कि आखिर इस तरीके से सोते वक्त में रात के बारह बजे बेडरूम से किसी को आप कैसे गिरफ्तार कर सकते हैं? क्या वो कोई अपराधी था? क्या वो कोई माफिया था? क्या वो कोई असामाजिक तत्व था? क्या वो देशद्रोही था? उसने तो आवाज उठाई, वो तो आवाज बना था यहां की आवाम का, jharkhand के आवाम की आवाज था news eleven Bharat और उसका वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी। तो फिर इस तरीके से गिरफ्तारी क्यों? इसलिए हम कह रहे हैं बार बार, न स्वागत, ना नमस्कार, न ब्रेकिंग, न सुर्खियां, कुछ नहीं। सीधा हमने सवाल पूछा और इस सवाल का जवाब dhanbad police को देना होगा। और हमारे बहुत सारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं और उन्हें से हम जानेंगे कि आखिर गुनाह क्या है हमारा। news eleven Bharat ने कौन सा गुनाह किया? news eleven Bharat के वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी ने इतना कौन सा बड़ा गुनाह किया कि रात को बारह बजे रात को बारह बजे dhanbad police आती है और गिरफ्तार करके ले जाती है। हमारे बहुत सारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अजलाल हमारे साथ जुड़ रहे हैं, हमारे साथ राजेश जुड़े हुए हैं, हमारे साथ जमशेदपुर से प्रभात भी जुड़ेंगे। सबसे पहले अजलाल के पास, अजलाल, वारंट जारी होता है, ठीक है, न्यायपालिका का वो काम है, कानूनी प्रक्रिया है, वारंट जारी होता है, लेकिन बिना नोटिस के रात बारह बजे आप एक अपराधी की तरह उठाते हैं, आखिर किस वजह से, कैसे उठा सकते हैं आप?
देखिए पंकज, जिन बातों का आप जिक्र कर रहे हैं, मैं गुनाह बता देता हूं news eleven का। news eleven का गुनाह यह है कि धनबाद में कोल माफिया के खिलाफ खबर चलाना, ये news eleven का पहला नंबर गुनाह है। दूसरा नंबर गुनाह यह है कि वहां के जो एस एस पी हैं उनकी भी गतिविधियों पर संदिग्ध नजर रखना कि कैसे बातचीत होती है। गुनाह नंबर तीन यह है कि जितने भी इस राज्य में जमीन माफिया ने कब्जा किया है उसके खिलाफ खबर चलाना, ये गुनाह नंबर तीन है। गुनाह नंबर चार यह है कि news eleven जनता के साथ खड़ा रहता है, जनता के साथ news eleven को खड़ा नहीं रहना चाहिए, ये गुनाह नंबर चार है। गुनाह नंबर पांच है कि आपने dhanbad police की बात नहीं मानी। गुनाह नंबर छह यह है कि आपको खरीदने की कोशिश हुई, आप नहीं बिके। मेरे पास एफ I R की कॉपी है, ये एफ I R की कॉपी झूठ।
मैं डिटेल तो जान नहीं रहा हूं, लेकिन हमें लगता है कि अब उनको नोटिस करनी चाहिए थी। अगर वो हाजिर नहीं होते तो फिर जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को मेंटेन करनी चाहिए थी।
ये रात बीच रात में सो सोए हुए अवस्था में
हाँ, वही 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 मैं कह रहा हूँ ना, सोए अवस्था में गिरफ्तारी शायद ये उचित नहीं है,
और आवश्यक तरीके से जो हाँ बिल्कुल,
क्योंकि भगोड़े तो नहीं थे। मैंने उनको नोटिस करते, नोटिस चिपकाते, उसमें से वो हाजिर नहीं होते, नहीं जाते, उसकी सम्मान नहीं करते, तब फिर होता तो कोई दिक्कत नहीं था।
तो ये क्या
लेकिन अब तो जो हो गया, फिर अब उसको कानूनी लड़ाई लड़ना चाहिए।
ये कहीं ना कहीं इनजस्टिस है।
देखिए, अब इनजस्टिस तो अब कोई मतलब नहीं रह गया, अब तो अदालत की हमें इंतजार करनी पड़ेगी उनके फैसला को।
तो dhanbad police की जो कार्यशैली है वो आप कह रहे हैं कि सवाल,
देखो, मैं dhanbad police की नहीं तो पूरी राज्य की पुलिस व्यवस्था, और मैंने बार बार कहा है कि jharkhand में जो सरकार बैठी हुई है, पुलिस का काम अपराधियों को पकड़ने का होता है, लेकिन पुलिस अपराधियों को पकड़ती नहीं है। अपराध पर काबू पाने के बदले वो उगाही में लगी रहती है। ये तो मैं बार बार रोज बोलता हूँ, आप ही लोगों का टीवी चैनलों में मैं बोलता हूँ सरकार की, क्योंकि मैं पहली बार बोल रहा हूँ ऐसा नहीं, मैं लगातार सवाल उठाते रहा हूँ।
तो ये बाबूलाल मरांडी जी ने कहा कि जो तरीका अपनाया गया वो ठीक नहीं है, उन्हें पहले नोटिस किया जाना चाहिए था, जो आवश्यक कानूनी प्रक्रिया है उसको फॉलो किया जाना चाहिए था।
बिल्कुल राजेश, बिल्कुल सही कहा आपने। और हमारे साथ अजय लाल जुड़े हुए। अजय लाल, देखिए साफ तौर पर जो सवाल हमारा वही सवाल बाबूलाल मरांडी ने भी किया है। अजय लाल, बाबूलाल मरांडी जी ने भी यही कहा है कि अगर अगर उनके खिलाफ वारंट था तो आप नोटिस देते।
दब रहा है सर, रुकिए सर, क्या क्या कहेंगे सर?
हुआ कोयला चोरी का उद्भेदन किया था हम लोगों ने, इसके लिए ये घटना घटी। और धनबाद में दो हजार crore का कोयला चोरी हुआ है।
Sir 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 ये बताइए सर।
धनबाद में दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है, उसको हम लोगों ने पर्दाफाश किया था।
जी
आगे भी करता रहूंगा, हमें जेल से डर नहीं है, हमें जेल से डर नहीं है। आप भेज रहे हैं गोविंदपुर, निरसा, धनबाद, बागमारा, सब जगह में कोयला चोरी हुआ है। और S P यहाँ का S P यहाँ के मुख्य जो एस एस पी है, उन्होंने जम के दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है।
sir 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 चलिए तो सर क्या सच्चाई दिखाने का फल यही मिलता है क्या सर?
दिखाने के चलते हमारे साथ ये घटना घटी है। हम कोई अपराधी नहीं है, हम कोई अपराधी नहीं है।
दब रहा है सर, रुकिए सर, क्या क्या कहेंगे सर?
कोयला चोरी का उद्भेदन किया था हम लोगों ने, इसके लिए ये घटना घटी। और धनबाद में दो हजार crore का हुआ है।
Sir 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 सर सर तो ये बताइए सर।
धनबाद में दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है, उसको हम लोगों ने पर्दाफाश किया था, आगे भी करता रहूंगा।
जी।
हमें जेल से डर नहीं है, हमें जेल से डर नहीं है। आप भेज रहे हैं गोविंदपुर, निरसा, धनबाद, बागमारा, सब जगह में कोयला चोरी हुआ है। और S P यहाँ का S P यहाँ के मुख्य जो एस एस पी है, उन्होंने जम के दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है।
Sir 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 चलिए तो सर क्या सच्चाई दिखाने का फल यही मिलता है क्या सर?
के कमी के चलते हमारे साथ ये घटना घटी है। हम कोई अपराधी नहीं है, हम कोई अपराधी नहीं।
तो देखा, सुना आपने साफ तौर पर यहां पर यही बात हम लगातार पूछ रहे हैं कि क्या हमने हमने जब कोल माफियाओं से जुड़ी खबर दिखाई तो क्या गुनाह किया था? हमने अलर्ट किया था, उसके बाद कार्रवाई पुलिस को करनी चाहिए थी, लेकिन पुलिस ने उल्टा news eleven Bharat के गिरेबान पर हाथ रख दिया है और इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी एस एस पी साहब को। ये हम साफ तौर पर कह रहे हैं, क्योंकि आपने सच को दबाने की कोशिश की है, आपने सच को कुचलने की कोशिश की है और पूरा jharkhand जानता है, बल्कि पूरा देश जानता है कि किस तरीके से ऐसे मामलों में news eleven Bharat पूरे प्रमुखता के साथ में, मुखरता के साथ में दिखाता रहा है। कहीं भी कोयले की लूट हुई हमने दिखाई है, यहां तक कि हमारी खबर पर सी बी आई ने संज्ञान लिया और जो लाला था उस पर भी कार्रवाई होती, सी बी आई उस तक पहुंची थी सिर्फ और सिर्फ news eleven Bharat की वजह से। न्यूज भारत ने सबसे पहले news eleven Bharat ने सबसे पहले वो खबर दिखाई थी और उसके बाद बताया तो उसके बाद सी बी आई ने मामले को संज्ञान में लिया और उसके बाद लाला तक पहुंची थी, याद होगा आपको। और उसी तरीके से मामले को लगातार एक बार फिर दिखा रहे थे हम शिवम कोक मामले को अभी हाल फिलहाल में ही, और उसके बाद से शिवम कोक इंडस्ट्रीज में इस मामले को सामने आने के बाद से अब उसकी तरफ से शायद एफ आई आर दर्ज करवाई गई है, झूठा मुकदमा करवाया गया है और उसके बाद वरिष्ठ पत्रकार news eleven Bharat अरूप चटर्जी को पकड़ा गया है। तो यही सवाल हम पूछ रहे थे बाबूलाल मरांडी से, उन्होंने कहा कि पुलिस का क्या कहें साहब, dhanbad police का, dhanbad police की कार्यप्रणाली बिल्कुल वैसे, और इसलिए वहां पर कोल माफिया फलते फूलते हैं। अजय लाल हमारे साथ फिर से जुड़े हुए हैं। अजय लाल, देखिए जो बात, जो सवाल हम लगातार पूछ रहे, जो बात हम लगातार कह रहे थे, उसी पर मोहर लगाई बाबूलाल मरांडी ने भी कहा कि अगर अगर वारंट था, उसका तामिला आपको करना था, आप समय देते, दिन के अंधेरे में आते, दिन में आते, आते रात के अंधेरे में आने की वजह क्या थी? कोई अपराधी तो थे नहीं, कोई भगोड़े तो थे नहीं। यही बात बाबूलाल मरांडी ने भी कही।
देखिए पंकज, सुबह सात बजे के बाद से रात ग्यारह बजे तक news eleven के दफ्तर में अरूप चटर्जी तमाम लोगों से मिलते हैं, लेकिन dhanbad police की कार्रवाई ऐसी दिखाई पड़ी जैसे अरूप चटर्जी अलकायदा के सदस्य हो और आज रात गिरफ्तारी नहीं होती तो वो शायद पाकिस्तान भाग जाते।
बिल्कुल बिल्कुल
dhanbad police ने ऐसा क्यों किया? पूरा साक्ष्य news eleven के पास है, पूरी चीजें हमारे पास है कि कैसे मैनेज हुई पुलिस, कैसे तत्परता दिखाई पुलिस, बड़े बड़े अपराधियों के पीछे सुस्त दिखने वाली पुलिस आखिर इस मामले में इतनी चुस्त कैसे हो गई?
बिल्कुल।
बार बार कह रहा हूं कि जो एफ I R है ये झूठ का, यदि आपसे पहली बार ही पैसे मांगे गए आप उसी वक्त एफ I R करते। आपने एफ I R में कहा है कि कि अरूप चटर्जी ने अपने रिपोर्टर के माध्यम से छह लाख रुपए मांगे, हमने दे भी दिया। क्यों दे दिया, किसके कहने पर दिया? क्या वो छह लाख रुपया आपके सफेद पैसे हैं? मैं ई डी से भी अनुरोध करूंगा कि वो छह लाख रुपया जो एफ I R में देने की बात कही गई है वो छह लाख रुपया कहां से आया? इनकम टैक्स से भी मेरा अनुरोध होगा कि उन तथ्यों की जांच करे कि छह लाख रुपया क्या कोयले का काले कारोबार से आया हुआ पैसा था या उन्होंने बैंक से निकाल कर दिया, यानी कि आपके पास काले पैसे हैं, ये एफ I R में आपने सिद्ध कर दिया। आपने ही कहा है कि अरूप चटर्जी ने रिपोर्टर भेजा, हमने उनसे बात कराई।
बिल्कुल।
मैं मानता हूं कि अरूप चटर्जी गुनाहगार है, फांसी दे दिए उन्हें, लेकिन आपने छह लाख रुपए क्यों दिया, किसके कहने पर दिया? वो पैसा कहां का था? वो पैसा सफेद था या काला पैसा था? यदि छह लाख रुपए आपके पास है तो यह मानने में किसी को गुरेज नहीं कि छह करोड़ भी आपने उस दिन रखा होगा और चीजों का आपने मैनेज करने की कोशिश की गई होगी।
बिल्कुल
देखिए जिस प्रकार से खबरें चल रही थी news eleven के साथ, न सिर्फ धनबाद कोल माफिया, आपने देखा होगा कि कई जमीन माफियाओं का हमने उद्भेदन किया, कैसे देवघर में जमीन की बिक्री हो गई औने पौने दाम में, कैसे कोडरमा में वन भूमि बेच दिया गया करोड़ रुपया ले देकर, ये तमाम चीजें दिखानी शुरू की तो जाहिर सी बात है उनके माथे पर तनाव आने लगा जो इन मामले में फंसते आ रहे हैं। अभी भी मैं कह रहा हूं कि आपने जो एफ I R की कॉपी लिखी है, कोई भी अधिवक्ता से आप पढ़ा लें, किसी भी एडवोकेट से आपका उसकी जांच करा दे, पूरा का पूरी धारा खुद उसी व्यक्ति पर लग जाएगा जिसने एफ I R करा है। मैं बार बार कह रहा हूं कि छह लाख रुपया आपने क्यों दिया, किसके कहने पर दिया?
बिल्कुल बिल्कुल बड़ा सवाल है ये, बहुत बहुत सही बात आपने कही कि एफ I R की कॉपी में जो कंटेंट है उसी पर सवाल खड़ा हो जा रहा है।
क्या?
बिल्कुल सही कहा आपने अजय कि आपने कहा कि छह लाख रुपए हमने दिए तो क्यों दिए थे, इसका तो जवाब अब एफ I R कराने वाले को ही देना चाहिए कि आखिर क्यों दिए, कैसे दिए, किस वजह से आपने दिए, और वो पैसे ब्लैक के थे व्हाइट के थे, ये भी उस वक्त शक्ति को बताना पड़ेगा। हम प्रभात का रुख करते हैं। प्रभात, हमने जाना अजय लाल से भी बहुत सारी बातें जानी, हमने हमने राजेश के साथ भी हमने जानी जब बाबूलाल रानू के साथ में थे। प्रभात आपके पास भी पहुंचते हैं, सच आपने दिखाया है, कई मौके ऐसे आए, जमशेदपुर से आप हैं, जमशेदपुर में बहुत सारे लोगों की आवाज हम बने हैं। प्रभात, कई लोगों का हमने, कई लोगों के दुख को हमने अपनी आवाज बनकर आवाज दी और सरकार तक, प्रशासन तक हम आवाज बने उसके लिए। और आज देखिए dhanbad police का कारनामा आप देखिए कि रात के अंधेरे में अरूप चटर्जी को गिरफ्तार किया जाता है।
प्रभात।
हाँ बिल्कुल पंकज, बिल्कुल पंकज, मैं एक घटना का जिक्र करना चाहता हूँ। आज से आठ साल पहले एक महिला की गुप्तांग में बांस डालकर उसकी हत्या कर दी गई थी और उस वक्त भी हम लोगों ने, हमारा पंचलाइन था सच है तो दिखेगा, तो हम लोगों ने लगातार ये खबरें दिखाई थी और खबरें दिखाने के बाद सरकार ने संज्ञान लिया था और उस व्यक्ति को खोज कर निकाला गया और उसकी गिरफ्तारी भी हुई थी।
और देखिए सवाल हमारा सवाल हमारा dhanbad police से, एस एस पी साहब से, एक पत्रकार के साथ आखिर अपराधियों जैसा बर्ताव क्यों किया गया? जो हम सवाल जिस सवाल का जवाब हम dhanbad police से चाहते हैं वो सवाल किसी पत्रकार के खिलाफ आखिर इस तरह की कार्रवाई कैसे हो सकती है? अरूप चटर्जी कंपनी में एक पत्रकार के हैसियत से है, तो फिर news11 Bharat के मालिक के तौर पर उन्हें कैसे गिरफ्तार किया गया? आखिर कंपनी को किसी प्रकार की पूर्व सूचना क्यों नहीं दी गई? क्या dhanbad S S P कोयले की तस्करी और अवैध व्यापार की खबर दबाना चाहते हैं? क्या धनबाद प्रशासन जिले में चल रहे कोयले के अवैध कारोबार से अनजान है? क्या मीडिया संस्थानों की ओर से कोयले के अवैध कारोबार की खबर दिखाया जाना भी गलत है, भ्रामक है? ये पूछना है, ये पूछ रहे हैं हम, ये पूछ रहे हैं dhanbad police से, एस एस पी साहब से, क्या dhanbad S S P की कार्रवाई मीडिया की स्वतंत्रता पर हमला नहीं है? जाहिर सी बात है कि है ये। अरूप चटर्जी की गिरफ्तारी मीडिया को धमकाने और डराने के लिए की गई कार्रवाई तो नहीं, ताकि बाकी जो मीडिया जो बाकी मीडिया हाउसेस हैं वो भी वो भी कोल माफियाओं से जुड़ी खबर ना दिखाएं। कोल का तस्करी जो है, कोयले की तस्करी, कोयले की माफियागिरी जो नहीं होती धनबाद में, धनबाद में कोयले से जुड़ा कोई अवैध काम नहीं होता है और इसीलिए news11 Bharat को दबाया गया ताकि बाकी मीडिया संस्थान भी चुप हो जाएं। पत्रकार अर्णब गोस्वामी के मामले में न्यायालय ने स्पष्ट किया कि पत्रकार की गिरफ्तारी पुलिस का हथियार नहीं है। रात के बारह बजकर बीस मिनट पर किसी के बेडरूम में गिरफ्तारी क्या न्याय संगत है? ये सवाल ये सवाल हमारा है और dhanbad police को इसका जवाब देना है, एस एस पी को जवाब देना है कि क्या कोई आतंकवादी था जो रात को बारह बजे से गिरफ्तार किया गया, जो विदेश चले जाता, जो बाहर भाग जाता, क्या मनी लॉन्ड्रिंग का कोई आरोपी था वो जिसे बाहर भाग जाना था और रात को बारह बजे गिरफ्तार नहीं करती तो अगले दिन वो हाथ में नहीं आता? तो बहुत सारे सवाल है। अरूप चटर्जी कंपनी में एक पत्रकार के हैसियत से है तो कंपनी के मालिक क्यों दर्शाया गया? यह सवाल भी लगातार बार बार। news11 Bharat के मालिक नहीं है अरूप चटर्जी, news11 Bharat के वरिष्ठ पत्रकार हैं, संपादक हैं। अरूप चटर्जी मालिक के तौर पर क्यों दर्शाया गया? news11 Bharat की छवि भी खराब करने की कोशिश की है यहां पर dhanbad police ने। यह भी एक सवाल यहां पर बन रहा है, यह भी सवाल क्या आखिर news11 Bharat के मालिक के तौर पर इस पूरे मामले को क्यों दर्शाना चाह रही है dhanbad police? news11 Bharat के मालिक नहीं है अरूप चटर्जी, वरिष्ठ पत्रकार है, संपादक कैसे सकते हैं, मालिक के नहीं, तो फिर news11 Bharat की छवि को धूमिल कैसे किया जा रहा है? यह भी एक सवाल है। क्या dhanbad S S P ने सत्ताईस जून से पहले के सारे जितने भी मामले थे, सारे जो कांड लंबित थे, वो सारे समेट लिए हैं? क्या सबका निपटारा हो गया है? क्या हर मामले में कार्रवाई हो चुकी है? क्या ये आखिरी वारंट था जो अरूप चटर्जी के नाम से जारी हुआ था, जिसके तामील नहीं होने पर कोर्ट कचहरी में उन्हें जवाब देना पड़ता? क्या ऐसे बहुत सारे वारंट और उनके पास नहीं थे? क्या आखिरी वारंट था ये, आखिरी मामला लंबित पड़ा था जो उनको बहुत ऊपर ले जाने वाला था, एस एस पी साहब को कोई तमगा लगने वाला था, या फिर साफ तौर पर दिखाता है कि किसी न किसी के साथ आपकी मिलीभगत है, आप धनबाद को माफियाओं के हाथ में सौंपना चाहते हैं, माफियाओं को हमेशा आप ऊपर रखना चाहते हैं, माफियाओं से जुड़ी खबर आप नहीं आने देना चाहते हैं, और इसलिए news eleven Bharat की आवाज को आपने दबाने की कोशिश की। और न सिर्फ news eleven Bharat को बल्कि news eleven Bharat के जरिए दूसरे दूसरे मीडिया हाउसेस को भी आपने डराने का काम किया है, धमकाने का काम किया है कि अगर कोई भी मीडिया हाउस कोई भी मीडिया हाउस अगर कोल माफियाओं से जुड़ी खबर दिखाता है, कोयला चोरी की खबर दिखाता है, तो उसके साथ भी ऐसा ही सुलूक किया जाएगा जैसा अरूप चटर्जी के साथ हुआ। news eleven Bharat के वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी के साथ हम ऐसा कर सकते हैं तो किसी के साथ भी ऐसा कर सकते हैं। और हमारे सहयोगी शारिफ इब्राहिम इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं न्यूज रूम से। शारिफ, आपने कई एक मौकों पर देखा होगा, लगातार हमने ऐसे बहुत सारी खबरें पढ़ी हैं जिसमें हमने साफ तौर पर jharkhand वासियों की आवाज को बुलंद किया, उन्हें न्याय दिलाने की कोशिश की। हमने उस लाला की खबर भी दिखाई थी जो कोल माफिया था, जिसमें सी बी आई ने news eleven Bharat से मिले लीड के आधार पर संज्ञान में लिया और उस पर कार्रवाई हुई। हमने रेमडेसिविर से जुड़ी खबरें दिखाई, हमने जनता से जुड़े बहुत सारे ऐसे मुद्दे उठाए जिसमें प्रशासन ने एक्शन लिया, सरकार ने एक्शन लिया। तो अब अब news eleven Bharat के इस आवाज को दबाने के पीछे क्या वजह हो सकती है? क्या कोल माफियाओं के खिलाफ जब आवाज उठा रहे थे उसी में news eleven Bharat को डराने की, धमकाने को, बाकी मीडिया हाउसेज को भी डराने धमकाने के लिए एक काम तो नहीं किया गया ये dhanbad police की ओर से?
देखिए पंकज, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि news eleven Bharat की आवाज को दबाने की कोशिश कितनी भी कर ले पुलिस, लेकिन news eleven Bharat की आवाज नहीं दब सकती है, क्योंकि वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी को जिस तरह से हिरासत में लिया गया और पुलिस के आ, साथ है वो, बावजूद इसके वो लगातार कह रहे हैं कि दो हज़ार करोड़ के कोयले का घोटाला हुआ है, तो उनकी आवाज में कहीं भी कमी नहीं आई, वो दम देखने को मिल रहा। पहली बात। दूसरी बात यह है कि अरूप चटर्जी जो वरिष्ठ पत्रकार है वो भले ही आज पुलिस की गिरफ्त में है, लेकिन उनके पीछे हम जैसे बहुत सारे अरूप चटर्जी हैं जिनको उन्होंने तैयार किया, पत्रकार बनाया है और सच बोलने का की हिम्मत दी है, क्योंकि जो हमारा टैगलाइन है वो ऐसा ही नहीं रख दिया गया है कि कुछ अच्छा लगा तो रख दिया गया। ये टैगलाइन बहुत सोच समझ के रखा गया है, सच है तो दिखेगा और सच है तो दिखेगा और हम लगातार दिखाते रहेंगे। पहली बात। दूसरी बात, कोयले की बात करें, पत्थर खदान की बात करें, खनन में लूट की बात करें, बालू में लूट की बात करें, कौन सी ऐसी खबर है जो news eleven Bharat ने नहीं दिखाई या जांच एजेंसियां या पुलिस को लीड हमने नहीं दिया? आप अगर डेटा उठाकर देखेंगे पंकज, जनता भी इस बात को बाखूबी जानती है। जनता हमारे पास पहुंची है। जमीन की जो लूट की खबर jharkhand में हमने दिखाई है, आम आदमी हमारे दफ्तर पहुंचे और उनकी आवाज news eleven Bharat बना है।
बिल्कुल
और आज तमाम मामले, चाहे वो कोयला लूट हो, पत्थर खदान हो, माइनिंग्स का मामला हो, जमीन लूट हो, बालू लूट हो, तमाम मामले में जांच चल रही है। तो हमने हर एक मामले में लीड दिया है। और आज जिस तरह से पुलिस गिरफ्त में आने के बाद भी अरूप चटर्जी की आवाज उसी मजबूती के साथ गूंज रही है, ये बताने को काफी आम आदमी भी समझ रहा है कि अगर गलती की रहती तो आवाज में नरमी आ जाती, खामोश हो जाते अरूप चटर्जी। मगर लगातार वो कह रहे हैं कि घोटाला हुआ है, कोयला घोटाला हुआ, और लगातार हम दिखाते रहेंगे। दूसरी बात, जिस तरह से अरूप चटर्जी को गिरफ्तार किया गया, एक पत्रकार है और दशकों का अनुभव है उस पत्रकार को, और एक एस्टैब्लिश मीडिया हाउस चला रहे हैं जहां हजारों लोगों की रोजी रोजगार चल रही है। हम तमाम लोगों का घर इसी news eleven Bharat संस्था के सैलरी से चलता है। और जिस तरह से अरेस्टिंग की गई है, क्या अपराधी थे अरूप चटर्जी? क्या उन पर मर्डर का एलिगेशन था? क्या उन्होंने लूट की घटना को अंजाम दिया था? कई अपराधी घूम रहे हैं खुलेआम, कई वारंटी घूम रहे हैं खुलेआम। क्या पुलिस को हिम्मत नहीं? dhanbad police को अगर आंकड़े निकाल लिया जाए और उस आंकड़े को हम दर्शकों तक पहुंचाएंगे, दिखाएंगे और बताएंगे कि कितने ऐसे वारंट है धनबाद जिले में सिर्फ जिसका तामिला नहीं किया गया। बाईस को मामला दर्ज होता है, सत्ताईस को वारंट जारी होता है और रात के अंधेरे में पुलिस पहुंचती है बेडरूम में अरूप चटर्जी के साथ उनका मासूम बेटा रहता। कहां तक जायज है ये अपराधी की तरह उठाकर उन्हें ले जाना? आपने सम्मन दिया, आपने नोटिस दिया, आपने जवाब पूछा, आपने सवाल पूछा, जवाब का इंतजार किया नहीं। क्या प्रक्रियाओं को पूरा किया गया? एक भी प्रक्रिया पूरी नहीं की गई है। क्राइम रिपोर्टिंग का एक लंबा अनुभव मुझे रहा है। जो प्रोसेस होता है, कोई प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व नहीं है। एक अपराधी की तरह आप उठाकर लेकर गए, आपने कोई सवाल नहीं पूछा। क्या एस एस पी किसी को बचाने की कोशिश कर
बिल्कुल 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 शाहिद, जैसे कि कोई मोस्ट वांटेड को पकड़ा जा रहा है जिसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी हुआ और जो भगोड़ा है बिल्कुल उसी तरीके से उठाया गया है। लेकिन इस गिरफ्तारी के दौरान भी अरूप चटर्जी के चेहरे पर शिकन नहीं आई। अरूप चटर्जी ने दिल अपना पूरा अपना सीना चौड़ा करते हुए डंके की चोट पर उस वक्त भी कहा कि मुझे गिरफ्तारी से डर नहीं लग रहा है, मैंने दो हज़ार करोड़ का जो घोटाला हुआ है यहां पर धनबाद में उसके खिलाफ आवाज बनता रहूंगा। वो बयान भी सुनाते हैं, वो बयान सुनाते हैं अरूप चटर्जी का, जब उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा था तब भी वो झुके नहीं, तब भी चुप नहीं हुए, तब भी कहा कि मुझे डर नहीं लगता। क्या कहा अरूप चटर्जी ने, वो एक बार फिर सुनते हैं हम।
चिपकाते, उसमें से वो हाजिर नहीं होते, नहीं जाते, उसकी सम्मान नहीं करते, तब फिर होता तो कोई दिक्कत नहीं था।
ये
लेकिन अब तो जो हो गया, फिर अब उसको कानूनी लड़ाई लड़ना चाहिए।
ये कहीं ना कहीं इनजस्टिस है।
देखिए, अब इनजस्टिस तो अब कोई मतलब नहीं रह गया, अब तो अदालत की हमें इंतजार करनी पड़ेगी उनके फैसला को।
तो dhanbad police की जो कार्यशैली है वो आप कह रहे हैं कि सवाल,
देखो, मैं dhanbad police की नहीं तो पूरे राज्य की पुलिस व्यवस्था, और मैंने बार बार कहा है कि jharkhand में जो सरकार बैठी हुई है, पुलिस का काम अपराधियों को पकड़ने का होता है, लेकिन पुलिस अपराधियों को पकड़ती नहीं है। अपराध पर काबू पाने के बदले वो उगाही में लगी रहती है। ये तो मैं बार बार रोज बोलता हूँ, आप ही लोगों का टीवी चैनलों में मैं बोलता हूँ सरकार की, क्योंकि मैं पहली बार बोल रहा, ऐसा नहीं, मैं लगातार सवाल उठाते रहा हूँ।
तो ये बाबूलाल मरांडी जी ने कहा कि जो तरीका अपनाया गया वो ठीक नहीं है, उन्हें पहले नोटिस किया जाना चाहिए था, जो आवश्यक कानूनी प्रक्रिया है उसको फॉलो किया जाना चाहिए था।
कि क्या ही बात की जाए, अगर वो उसकी कार्यप्रणाली सही होती तो धनबाद में आज कोल माफिया इस बुलंदी पर नहीं होते। और अरूप चटर्जी ने क्या कहा, जब गिरफ्तारी हो रही थी आंखों में आंखें डालकर पुलिस के
करोड़ का कोयला चोरी हुआ है, दो हजार करोड़ का, सारे लोग मिलकर दो हजार करोड़ का कोयला चोरी किया। तो भैया काहे नहीं हमको बोलने काहे नहीं दीजिएगा, हमको बोलने काहे नहीं दीजिएगा, बोलने दीजिए हमको।
सर, इसमें एस एस पी की भी भूमिका है क्या?
मेन एस एस पी का भूमिका है, मेन एस एस पी का भूमिका है। कोयला चोरी का उद्भेदन किया था हम लोगों ने, इसके लिए ये घटना घटी। और धनबाद में दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है।
सर ये बताइए सर,
धनबाद में दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है, उसको हम लोगों ने पर्दाफाश किया था।
जी।
आगे भी करता रहूंगा, हमें जेल से डर नहीं है, हमें जेल से डर नहीं है। आप भेज रहे हैं गोविंदपुर, निरसा, धनबाद, बागमारा, सब जगह में कोयला चोरी हुआ है। और S P S P यहाँ के मुख्य जो एस एस पी है, उन्होंने जम के दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है।
sir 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 sir
हजार करोड़ का
सर क्या क्या कहेंगे
कोयला चोरी का उद्भेदन किया था हम लोगों ने। क्या करिए मैं नहीं कह सकता, हम लोग मांग कर सकते हैं।
पत्रकार अरूप जी को गिरफ्तार किया है जिस प्रकार से पुलिस ने,
देखिए, पुलिस के द्वारा पुलिस के द्वारा जिस तरह से कार्रवाई की गई है, बिल्कुल एक ऐसे सम्मानित व्यक्ति के साथ इस तरह की कार्रवाई बिल्कुल उचित नहीं है। एक अच्छे सम्मानित और news eleven के इतने वरिष्ठ और जिनके कहे कि सी एम डी के साथ इस तरह का व्यवहार बिल्कुल ही पुलिस के द्वारा जो किया गया है उचित नहीं है। आ, किसी भी सम्मानित व्यक्ति के साथ बहुत सोच समझ के उचित कार्रवाई पुलिस के द्वारा किया जाना चाहिए।
कह रहे हैं कि पुलिस की चौथा स्तंभ पर हमला हुआ है। news eleven Bharat के वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी को dhanbad police ने गिरफ्तार किया है। Ranchi के काके आवास से गिरफ्तार किया गया है। तो चौथा स्तंभ पर हमला है। ये गिरफ्तारी से पहले आखिर क्यों नोटिस नहीं भेजा गया? ये सबसे बड़ा सवाल तो ये कि रात को बारह बजे गिरफ्तारी क्यों? अरूप चटर्जी की गिरफ्तारी का कारण news eleven Bharat की ओर से jharkhand में चल रहे तमाम घोटाले या तस्करी की खबरें दिखाना तो नहीं है। और हमारे सहयोगी प्रभात इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए, प्रभात के पास चलते। प्रभात, देखिए किस तरीके से अरूप चटर्जी को जब गिरफ्तार किया जा रहा तो उन्होंने आंखों में आंखें डाला और कहा कि मैं डरता नहीं हूं, मैं डरता नहीं हूं, मैं बाहर आऊंगा और फिर से जो गुंडे हैं, जो माफिया हैं, जो तस्कर, उनके खिलाफ आवाज बुलंद करूंगा, jharkhand को बिकने नहीं दूंगा, jharkhand के संसाधनों पर किसी को कब्जा नहीं करने दूंगा। आप डरते हैं प्रभात?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल आ, आ, मैं नहीं डरता, इसलिए मैं इतने दिनों से news eleven Bharat के साथ जुड़ा हुआ और मैं एक घटना का जिक्र कर रहा था और उस वक्त मैं आ, आपने क्रॉस कर दिया। मैं घटना का जिक्र इसलिए करना चाहता हूं कि आज से आठ साल पहले जमशेदपुर में एक घटना घटी थी, एक महिला के साथ दुष्कर्म हुआ था और उसकी गुप्तांग में बांस डालकर उनकी हत्या कर दी गई थी और उस समय भी हम लोगों ने सच के साथ दिया था और हमारा पंचलाइन है सच है तो दिखेगा, और हमने दिखाया था उस खबर को। लगातार दिखाने के बाद उस व्यक्ति की गिरफ्तारी भी हुई थी और पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी विधानसभा में किसी महिला के लिए मौन रखा गया। तो ये है news eleven Bharat का पंचलाइन था, जो सच है तो दिखेगा, और हम लोगों ने सच दिखाया। और कई ऐसी घटनाएं जमशेदपुर से भी है, हमने दिखाया था, अल्कोर होटल का घटना दिखाया था, किस तरीके से हम लोग लगातार लगातार दिखा रहे थे घटनाओं को, और उसके बाद वो भी सामने आया और उसमें गिरफ्तारी भी हुई और जेल भी गए।
बिल्कुल
साथ ही साथ हमारे जो पत्रकार है सरायकेला में सरायकेला में जो रिपोर्टिंग करते हैं, बसंत साहू ने भी बालू माफियाओं के खिलाफ में लगातार खबरें दिखाई थी, उनको भी थ्रेटिंग मिल रहा था कि आप खबरें नहीं दिखाए तो आपको जेल भेज दिया जाए, उनके पर भी थ्रेटिंग दी गई थी।
बिल्कुल
तो हमारा news eleven Bharat का पंचलाइन है और अरूप चटर्जी जो वरिष्ठ पत्रकार है उनको मालिक बताकर इस तरीके से एक मानो कि कोई अपराधी है और किसी उग्रवादी है, जिस तरीके से नक्सली या फिर उग्रवादी या फिर अपराधी को पुलिस घेर के पकड़ती, उस तरीके से पकड़ना कहीं ना कहीं पुलिस पर सवाल खड़ा होता है। ठीक है, न्यायालय का हम सम्मान करते हैं, वारंट था, न्यायालय का सम्मान करते हैं, लेकिन इससे पहले भी सूचना देनी चाहिए थी कि आपके खिलाफ में ये वारंट है, आपके खिलाफ में एफ I R दर्ज है।
बिल्कुल
अगर वो वारंट की तामीला नहीं करते, अगर पुलिस के सामने नहीं आते तो एक समझा जा सकता था कि पुलिस ट्रैप करके उन्हें रात के बारह बजे साढ़े बारह बजे घर से उठाना, और वो भी एक न्यूज़ इलेवन प्रतिष्ठित चैनल के वरिष्ठ पत्रकार को इस तरीके से उठाना, तो कहीं ना कहीं dhanbad police के जो सवाल जरूर खड़ा होता है। और हम लोगों ने लगातार कोल माफियाओं के खिलाफ में जिस तरीके से खबरें दिखाई है, धनबाद में किस तरीके से कोयला का काला धंधा चलता था, और किसी न कहीं ना कहीं हम यह कह सकते हैं कि पुलिस प्रशासनिक जो जो अधिकारी है या पदाधिकारी है उनके नाक के नीचे इस तरीके से होता है, और हमने खबरें दिखाई, उसी का नतीजा जिस तरीके से अरूप चटर्जी ने आज मीडिया के सामने आकर कहा है कि हम डरने वाले नहीं है, हम बाहर आएंगे और जो दो हजार करोड़ का खेला चल रहा है उसको भी हम दिखाएंगे, उसको भी करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल प्रभात।
तो
हम डरने वाले नहीं हैं, मैं भी नहीं डरता हूं, आप भी नहीं डरते, अरूप चटर्जी नहीं डरता है। और डरे क्यों, क्यों डरे? अगर हम गलत होते तो फिर मुख्यमंत्री के निर्देश पर पूरे राज्यव्यापी कोल माफियाओं, पत्थर माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई नहीं चल रही होती। एस एस पी साहब को भी मजबूरी में करना पड़ा होगा। एस एस पी साहब इस बात को अच्छी तरीके से जानते हैं, dhanbad police जानती है, उसने कार्रवाई की होगी। क्यों दबाव में? क्योंकि मुख्यमंत्री का निर्देश था, डीजीपी का निर्देश था और news11 Bharat लगातार उसी खबर को दिखाता था, कार्रवाई की होगी। लेकिन हजम नहीं हुआ, एस एस पी को यह हजम नहीं हुआ। जैसी थोड़ी सी ढिलाई हुई और news11 Bharat ने जैसे उन खबरों को दिखाना फिर से शुरू किया, एस एस पी साहब को बुरा लग गया कि आखिर उनके माफिया दोस्तों के खिलाफ news11 Bharat खबर कैसे दिखाएगा। अजय लाल,
जी पंकज,
अजय लाल आपसे ये जानेंगे कि अगर हम गलत होते तो फिर मुख्यमंत्री का निर्देश था कोयला माफियाओं के खिलाफ, बालू माफियाओं के खिलाफ राज्यव्यापी मुहिम भी चला था, प्रशासन ने चलाया, पुलिस ने चलाया, क्या एस एस पी साहब धनबाद ने नहीं चलाया था?
पंकज
शायद अजय लाल तक हमारी आवाज नहीं पहुंच रही है। इम, इमरान हमारे साथ इमरान हमारे साथ जुड़ेंगे।
पूछिए,
अजय लाल, आवाज आ रही है?
सवाल पूछिए पंकज।
अजय लाल, हम ये कह रहे थे कि जिस तरीके से आप ये सब देखिए कि अरूप चटर्जी ने कहा कि मैं डरने वाला नहीं हूं, मैंने कहा मैं भी डरने वाला नहीं हूं, प्रभात ने कहा मैं डरने वाला नहीं हूं, क्या आप डरने वाले हैं सच को दिखाने में?
पंकज मैं थर थर कांप रहा हूं, चैनल अब बंद हो जाएगा। अब सिर्फ खेती बाड़ी की खबरें मैं दिखाऊंगा। मैं दिखाऊंगा कि टमाटर की उपज, टमाटर की खेती आप कैसे करें, यही खबरें मैं दिखाऊंगा। थरथराहट हो रही है, दिल में घबराहट हो रही है कि कभी भी dhanbad police Ranchi एक बार फिर से आ सकती है। थरथराहट हो रही है पूरे बॉडी में। यदि ऐसा किसी को एहसास है तो वो समझ ले कि जो जानकारी मिली है news11 के, मुझे जानकारी है अपने सूत्रों के माध्यम से कि धनबाद के एक हिस्से में कुछ कोयल माफियों ने मिठाई बांटा है। वो मिठाई क्यों बांटी गई आप समझ सकते हैं।
हम्म
और जिस जिले में दो हज़ार करोड़ कोयले की चोरी होती हो, कोई ऐसा कोल माफिया नहीं कि वो पांच करोड़ खर्च नहीं कर सकता है ऐसे कारनामों के लिए।
बिल्कुल।
पूरी तरह से ये एक ऐसी कार्रवाई है जिस पर आप कह सकते हैं कि सब कुछ कहीं ना कहीं इशारे में हुआ। और धारा देखेंगे, धारा ऐसी ऐसी लगाई गई है जो संभवतः कोई हार्ड कोर क्रिमिनल के ऊपर भी नहीं लगाया जा सकता। मैं धारा पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं, कौन कौन सी धारा है।
बिल्कुल।
धारा है सबसे पहले एक सौ तिरानवे भयादोहन का, और उसके बाद तीन सौ छियासी भारतीय दंड संहिता में तीन सौ छियासी यह कहता है कि यदि आपने किसी व्यक्ति को ऐसे हालत में डाल दिया कि वो मर सकता है, तीन सौ छियासी भारतीय दंड विधान के अनुसार तीन सौ छियासी एक ऐसा धारा है जिसमें यह उल्लेखित है कि आपने अपने कृत्य से किसी ऐसे व्यक्ति को ऐसी हालत में डाल दिया कि वो मर सकता है और तब उससे आपने कोई भयादोहन किया है।
हम्म
उसके बाद देखेंगे तीन सौ सत्तासी, यानी कि आपने ऐसे अस्त्रों का प्रयोग किया जिससे कि आपके बात करने से अगला व्यक्ति की जान जा सकती है।
हम्म
चुन चुन कर धाराएं लगाई गई, चार सौ चार सौ अठारह लगाया गया, चार सौ बीस लगाया गया, चार सौ बीस के बाद चार सौ अड़सठ भी लगा दिया गया। जब चार सौ बीस आपने लगा दिया तो एक सौ बीस बी क्यों लगा, यानी कि चुन चुन कर धाराएं लगाई गई। और ऐसी ऐसी धाराएं जो शायद किसी हार्डकोर नक्सली के ऊपर भी पुलिस नहीं लगाती। अरूप चटर्जी इसी jharkhand के निवासी हैं, इसी धनबाद।
बिल्कुल अजय सही कहा। आई पी सी की धाराओं की बात करें आप, ऐसे से धाराएं लगा गई तो जाहिर सी बात अस्त्र शस्त्र तो हमारे पास है, हमारे शब्दों के बाण है, हमारी आंखें जो सच तलाशती है वो सब हमारे शस्त्र है। और सबसे बढ़कर जो आपने सबसे पहले I P C धारा की बात की एक सौ तिरानवे की, जो फैब्रिकेटेड एविडेंस की है, तो हम तो एविडेंस देते देने वाले लोग हैं, चाहे रेमडेसिविर का मामला हो या कोई भी मामला हो जाए, हम तो एविडेंस देने वाले लोग हैं। तो आखिर हम एविडेंस फैब्रिकेट कैसे करेंगे? हमारे पास तो जनता जनार्दन आके बताती है कि ऐसा हुआ है, हमारे पास दस्तावेज होते हैं, फिर ऐसा हुआ, हमने तस्वीरों के माध्यम से दिखाया कि कैसे शिवम कोक इंडस्ट्री से रात को ट्रकों की पूरी कतार निकलती है, ट्रकों के काफिले निकलते हैं। तो हम आखिर एविडेंस देने वाले लोग हैं, फॉल्स एविडेंस का केस कैसे लगा दिया अजय?
मैं आज भी कह रहा हूं पूरे होशो हवास में कि ये मुहिम चलती रहेगी। चौदह दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, छह महीने भी जेल में आप रख लीजिए, हम चुप रहने वाले नहीं हैं। आप गलत करेंगे, news eleven तथ्यों के साथ आपके सामने आएगा। आरोप लगाइए रंगदारी वसूलने का, मेरी तो मेरा तो मेरी तो ये समझ में है कि तीन सौ सात भी लगा देते आप कि हत्या का प्रयास भी किया अरूप चटर्जी ने अपने रिपोर्टर के माध्यम से, एक और सजा हो जाती, एक और दफा लग जाता उन पर।
हम्म बिल्कुल
जाहिर सी बात है, मुंह को सीलने की कोशिश हो रही है, मुंह को दबाने की कोशिश हो रही है, जुबान पर ताला लगाने की कोशिश हो रही है। इन सब के बावजूद मुझे लगता है कि धनबाद के एस एस पी ने ये सब कुछ अपने से नहीं किया होगा पंकज, कहीं ना कहीं से उन्हें हरी झंडी मिली होगी। हरी झंडी किसने दिया होगा यह भी जानकारी news eleven के पास है। कल रात में बहुत आकाश में आपने देखा होगा काले बादल थे, सुबह सूरज भी उगे, बारिश भी हुई, काला बादल छाया जरूर है, ये छटेगा, हम और ताकतवर होकर आएंगे। और यकीनी तौर पर jharkhand की सवा तीन करोड़ जनता का यदि किसी ने जमीन लूटा है, मैं कह रहा हूं कि वो news eleven के दफ्तर में आए, पूरे तथ्यों के साथ खबर दिखाएंगे। यदि आपके इलाके में कोई गंदे तरीके से कोल कोयले का कारोबार करता है, आप हमें कागज दें, उसको लेकर हम बैठेंगे सात बजकर पचपन मिनट पर। ये मुहिम हमारी चलती रहेगी। कोई यह ना सोचे कि news eleven टूट गया, अब हम सिर्फ टमाटर की खबर दिखाएंगे, अब हम सिर्फ बाबा साहब की खबर।
बिल्कुल, हम टमाटर की खबर नहीं दिखाएंगे, हम सब्जी की खेती नहीं दिखाएंगे, हम खेती वाली खबर नहीं दिखाएंगे, हम दिखाएंगे वो भी, लेकिन सच दिखाएंगे, वो भी दिखाएंगे। ऐसा नहीं कि उसका कोई महत्व हमारे लिए नहीं रह गया, लेकिन छोड़ेंगे नहीं। माफियाओं की खैर लेना हम छोड़ेंगे, उनकी खैर अभी भी नहीं। भारत, अब चलते हैं शारिफ के पास। शारिफ, news eleven Bharat ने यह खबर दिखाई। news eleven Bharat के सबसे वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी को गिरफ्तार किया गया एक अपराधी की तरह से, एक आतंकवादी की तरफ से, एक रेड कॉर्नर नोटिस वाले वारंटी के तौर पर, जैसे कि विजय माल्या हो देश छोड़ने वाले हो, नीरव मोदी हो देश छोड़ने वाले हो। लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं है कि धनबाद में बाकी जो मीडिया हाउसेज जो हैं, जो कोल माफियाओं से या कोल के तस्करी से जुड़ी खबरें ना दिखाए, इसलिए सबसे बड़े चैनल jharkhand के नंबर वन चैनल के वरिष्ठ पत्रकार पर ऐसा हमला किया गया और इस तरीके से गिरफ्तार किया गया हो। शारिफ,
पंकज, आपके जवाब पर आएंगे, मगर उससे पहले एक मैसेज वाली कविता है दुष्यंत की कि सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरा इरादा है कि सूरत बदलनी चाहिए, मेरे सीने में हो या तेरे सीने में, आग कहीं भी हो आग जलनी चाहिए। इस आग को जलाया है वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी ने और हमारी अपील है तमाम लोगों से कि हमारी इस मुहिम में जो आग अरूप चटर्जी ने जलाई थी वो शोला बन रहा है, उसमें आप शामिल हो, अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। दूसरी बात जो अजय बता रहे थे कि कौन कौन सी I P C की धारा लगाई गई है वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी के खिलाफ, उसमें एक धारा उन्होंने छोड़ दी जो पुलिस को जिसका इस्तेमाल करना चाहिए, सी आर पी सी की धारा है इकतालीस इकतालीस। इसके तहत होता यह है पंकज कि अगर आप पे आरोप लगा है तो आपको अपना पक्ष रखने के आजादी दी जाती है और ये धारा इकतालीस इकतालीस आपको वो आजादी देती है। क्या इस धारा का अनुपालन किया गया? क्या इस नियम का अनुपालन किया गया? नहीं किया गया। तो धाराएं तो बहुत लंबी लंबी लगा दी गई और जो धनबाद के एस एस पी साहब हैं उन्होंने अपनी पूरी पुलिसिंग का जितना उनको एक्सपीरियंस था उन्होंने पूरे एक्सपीरियंस को इसमें डाल दिया है कि इस तरह की धाराएं वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी के खिलाफ लगाई गई है कि और जिस तरह से गिरफ्तारी हुई, जो धाराएं लगाई गई, वो बताने को काफी है कि ये प्री प्लान्ड था, पूरे प्लान तरीके से एफ आई आर हुआ, पूरे प्लान तरीके से वारंट लिया गया, पूरे प्लान तरीके से पुलिस यहां पर पहुंची, पूरे प्लान तरीके से गिरफ्तार किया गया और पूरे प्लान तरीके से उन पर धाराएं लगाई गई है। लेकिन जो लगातार हमारे सारे सहयोगी कह रहे हैं कि क्या इन धाराओं के लगने से या क्या पंकज, ये करेक्शन है इकतालीस ए उस धारा का जो सी आर पी सी की धारा है जिसके तहत अरूप चटर्जी को यह अधिकार देता हमारा भारतीय संविधान की वो अपनी बातों को रखे, क्योंकि उनके खिलाफ आरोप लगे हैं। वो धारा है इकतालीस ए। वो धारा का जो अधिकार है, क्या उन अधिकारों को लेने का मौका दिया गया, नहीं दिया गया, उनसे जवाब नहीं मांगा गया। बहरहाल जो हुई है कार्रवाई, जो एस एस पी के निर्देश पर कार्रवाई हुई है, क्या इससे मोरेल पत्रकारों का, हम पत्रकारों का गिरा है? नहीं गिरा, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे मैसेजेस, कॉल्स आ रहे हैं आम लोगों को जो हमारे दफ्तर पहुंचे थे अपनी शिकायतों को लेकर, और उनकी शिकायतों पर कार्रवाई हुई। हमने जब खबर दिखाई तो पुलिस या जांच एजेंसियों ने उस पर संज्ञान लिया और उस पर कार्रवाइयां हो रही है और इंसाफ मिला है। वो तमाम लोग हमारी इस लड़ाई में है। और आप देखिएगा कि अभी सिर्फ हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े रहे, हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हैं, मगर जंगल की आग की तरह यह खबर फैल रही है और लोग अब हमारे दफ्तर पहुंच रहे हैं जिन्हें news eleven Bharat की खबरों ने, मुहिम ने इंसाफ दिलाया। वो लोग भी पत्रकार की तरह आज अरूप चटर्जी के साथ खड़े हैं। और जैसा मैंने पहले आपको बताया कि अरूप चटर्जी अभी फिलहाल हमारे साथ नहीं, बहुत जल्द हमारे साथ होंगे, लेकिन यहां पर बहुत सारे अरूप चटर्जी उन्होंने खड़े कर रखे हैं जो सच के साथ खड़े हैं। और हमारी जो टैगलाइन है उसे हम हर एक, एक पल जीते हैं, हर एक दिन जीते हैं और उसे आगे जीते रहेंगे। और तमाम जो खबरें हैं, ये कोल की खबरें और जो अजय लाल बता रहे थे, जो आप लोग चर्चा कर रहे थे, मैं सुन रहा था कि टमाटर के रंगों की खबर की चर्चा होगी। हाँ, ये भी खबर की चर्चा होगी, ये भी जरूरी है, क्योंकि हम नाली गली की खबर दिखाते हैं और हम भ्रष्टाचार की खबर दिखाते हैं। jharkhand को जो लोग खोखला करना चाह रहे हैं दीमक की तरह बनकर, और अरूप चटर्जी की आवाज को खामोश करना चाह रहे हैं कि वो दीमक की तरह बनकर इनकी बुनियादों को ढीला कर दे, कमजोर कर दे, तो वो कतई नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो तेवर news eleven का बरकरार रहेगा और उसी सच्चाई के साथ, उसी मजबूती के साथ हम बने रहेंगे इस खबर पर, चाहे वो dhanbad S S P की कार्रवाई का विरोध करना हो, कानून सम्मत जो कार्रवाई होनी चाहिए थी, क्या जवाब देने का मौका दिया गया, नहीं दिया गया, क्या शिवम हार्डकोक में, और विजुअल तस्वीरें हमने दिखाई है, हमने कोई फेरी टेल्स वाली खबर नहीं सुनाई, कोई कहानी नहीं सुनाई अपने दर्शकों को, हमने तस्वीरों के मार्फत सुनाया, दिखाया है। धनबाद में पिछले दिनों जो आ, तस्करी हो रही थी, जो ट्रैक्टर लगे हुए थे, जो हाईवा लगे हुए थे, जो नाव से हो रही थी, वो भी तस्वीरों के जरिए हमने दिखाई। और दूसरे दिन भी हमने दिखाया कि किस तरह से डीसी जब वहां कार्रवाई करने पहुंचे अधिकारियों के साथ, सीओ उनके साथ थे, तो उस दिन मैदान साफ दिखा, यानी कि वो कार्रवाई की सूचना उन तक पहुंच गई थी, उस खबर को भी हमने दिखाया। तो सिर्फ खबर दिखाकर हम खामोश नहीं हो जाते, उसका फॉलोअप भी करते हैं और लगातार उस खबर पर हम बने रहते हैं जब तक कार्रवाई ना हो जाए। तो इस खबर पर भी जो हमने दिखाया था और वो लगातार हम दिखाएंगे कि शिवम हार्डकोक में किस तरह से रात के अंधेरे में हजारों ट्रक, जो चींटी जिस तरह से चलती है उस तरह से ट्रकों की लाइन निकलती है। हम झूठ बोल सकते हैं, तस्वीरें झूठ बोलेंगी, वो तस्वीरें हमने दिखाई है।
बिल्कुल यही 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 बात तो बिल्कुल शारिफ हम कह रहे हैं कि जिस तरीके से आपने बिल्कुल सही बात कही कि एस एस पी और dhanbad police ने बिल्कुल अपने पूरे अनुभव का, मुझे लगता है कि अपने अपनी जिंदगी में जितने दिन नौकरी की सारे अनुभव को निचोड़ते हुए सारी धाराएं लगा दी, बिना ये सोचे समझे कि उनकी बहुत सारी धाराएं तो कोर्ट जाते ही उसमें से जो है वो फेक निकल जाएंगी कि किस तरीके से फैब्रिकेटेड।
और आज
आप एविडेंस की बात करते हैं, हमें तो लगता है फैब्रिकेटेड आपका एफ I R है, जिसमें एफ I R में आप जिक्र करते हैं कि छह लाख रुपए पहले दिए गए थे, क्यों दिए थे? सबसे बड़ा सवाल तो यही लगता है जिसने एफ I R दर्ज किया था शिकायतकर्ता पर कि क्यों दिए थे, किस वजह से दिए थे, आपने क्यों दिए थे? सबसे बड़ा सवाल तो ये, दिए थे तो व्हाइट था, ब्लैक था, क्या था वो, क्यों था वो? और उसके साथ जैसे आपने शारिफ ने कहा, शारिफ आपने कहा, बिल्कुल सही कहा कि पूरे पूरे अपने अनुभव का निचोड़ उन्होंने इस एफ I R में लगा दिया है कि अरूप चटर्जी खामोश हो जाए, लेकिन हम खामोश नहीं हो रहे हैं। इमरान के पास चलते, इमरान, jharkhand के बहुत सारे अपराधियों को इससे पहले पुलिस ने गिरफ्तार किया होगा, इस तरह की गिरफ्तारी क्या हुई है किसी की? मुझे नहीं लगता कि किसी अपराधी की गिरफ्तारी भी ऐसे रात को बारह बजे हुई होगी, हार्डकोर अपराधी की भी नहीं, आतंकवादी की भी नहीं, उग्रवादी की भी नहीं।
देखिए बिल्कुल पंकज, जिस तरह से देर रात अरूप चटर्जी के आवास पे पहुंच करके एक अपराधियों की तरह पुलिस ने ना सिर्फ बर्ताव किया बल्कि वो फोटोग्राफ्स जो उसके अपने कमरे में बैठ करके वो अपने बेडरूम में सो रहे थे, उसकी निजी तस्वीरों को dhanbad police ने ना सिर्फ वायरल करने का काम किया बल्कि उन तस्वीरों के माध्यम से ये चर्चा फैलाने की कोशिश की और धनबाद में सनसनी फैलाने की कोशिश की कि अरूप चटर्जी को dhanbad police ने गिरफ्तार कर लिया, हिरासत में ले लिया। लेकिन dhanbad police को यह सोचनी चाहिए कि जिन धाराओं के तहत आपने अरेस्टिंग तो करने पहुंच गए थे, आपने अरेस्टिंग भी कर ली, आपने आज न्यायालय में उपस्थित भी करा दिया, लेकिन क्या वो धाराएं आप पर सूट करती है? क्योंकि dhanbad police को ये सारी चीजें जो है वो जानकारी देनी होगी कि जिस तरह से इस पूरे क्षेत्र में, पूरे धनबाद के एरिया की बात करें हम, अवैध खनन और अवैध कोयले के कारोबार से जुड़ा कई मामले सामने आते हैं। लोग धनबाद में पोस्टिंग इसलिए ही कराना चाहते हैं ताकि अवैध रूप से पैसे की कमाई हो सके। धनबाद धनबाद एक ऐसा जिला है जहां पर काले हीरे के रूप में कोयले की अवैध तस्करी जो है वो की जाती है। अगर हम तस्करी की खबरें दिखा रहे हैं, हजार करोड़ दो हजार करोड़ के अवैध कोयले की तस्करी की खबरें अगर हम दिखा रहे हैं, कैमरों के माध्यम से दिखा रहे हैं, सबूत के साथ दिखा रहे हैं, तो हमने क्या गलत किया? तस्वीरों के माध्यम से दिखाने के बाद अगर आप उन के वरिष्ठ पत्रकार के, जो news eleven के सबसे वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनको अब गिरफ्तार किया जाता है और उसे जबरन जेल में भेज दी जाती है, तो कहीं ना कहीं इन सारे सवाल को जवाब जो dhanbad police को देनी होगी, क्योंकि आज आपने न्यायिक न्यायालय में जरूर उपस्थित करा दिया है, लेकिन आपको इन सारी चीजों की जानकारी देनी होगी। इसके अलावा कल हमारी बात तमाम धनबाद
बिल्कुल बिल्कुल इमरान, बिल्कुल इमरान, बिल्कुल इमरान, सही कहा आपने कि इससे पहले तक तो हमने ऐसा देखा नहीं था और आपने ये कार्रवाई की भी तो एक पत्रकार के साथ, वो भी तब जब आप वो अपने शयन कक्ष में बेडरूम में सो रहा था, उस वक्त आप पहुंचते हैं उसे गिरफ्तार कर लेते हैं। अजय लाल के पास चलते हैं। अजय लाल, देखिए जिस तरीके से बता रही है लगातार, इमरान ने बताया कि ऐसी गिरफ्तारी तो आज तक हुई नहीं कभी, ऐसी गिरफ्तारी तो किसी बड़े हार्डकोर उग्रवादी की, क्रिमिनल की भी नहीं आज तक dhanbad police ने की होगी, और dhanbad police ने आज ऐसे किया और फोटो वायरल किया। एक जो जिक्र किया जलाल, फोटो फोटो आखिर कैसे हुआ? क्या ऐसे तो नहीं है कि ये फोटो मिली थी भैया फोटो मिला लो, सुपारी मिली हो पहले से, वो सुपारी दी होगी पुलिस को कि भैया ये आदमी है, इस आदमी को गिरफ्तार करना है, और उसके बाद जब गिरफ्तारी हो जाती तो गिरफ्तारी वाली वो तस्वीर जो है वो वायरल कर दी जाती है, भेज दिया जाता है कि जी हाँ हमने टारगेट पूरा कर लिया। ऐसा तो नहीं है कहीं अजय?
बिल्कुल पंकज, आप जिस जिस बात का आप इशारा कर रहे हैं मैं उसे बोल चुका हूं इससे पहले कि धना धनबाद के एस एस पी को आप माफ कर दीजिए, उन पर प्रेशर रहा होगा। मैं निवेदन कर रहा हूं, मैं धनबाद एस एस पी का चरण स्पर्श कर रहा हूं कि आपको तारीफ कि आपने अपने वर्दी की लाज बचा ली। आप पर प्रेशर होगा एस एस पी साहब, मुझे पता है, मुझे जानकारी है, या प्रेशर आपके पास कहां से आया होगा। अन्यथा सात आठ धाराएं किसी ऐसे व्यक्ति पर नहीं लगाया जा सकता जो राजधानी Ranchi में सुबह सात से लेकर रात ग्यारह बजे तक अपने दफ्तर में मौजूद रहता हो।
बिल्कुल।
जाहिर सी बात है, धना धनबाद के एस एस पी को आप माफ कर दीजिए, उन पर प्रेशर रहा होगा। प्रेशर कहां से आया होगा jharkhand की सवा तीन करोड़ जनता जानती है। पिछले जून के महीने में, मई के महीने में जिस प्रकार से खबरें हमने दिखाई, इस बात का अंदेशा था कि ऐसा व्यक्ति जो कि अच्छे पद पर बैठा हुआ कहीं ना कहीं वो होमवर्क कर रहा होगा। अरूप चटर्जी news eleven को फंसाने के लिए, मैं फंसाना वर्ड यूज कर रहा हूं, और जिस जिले में दो हज़ार करोड़ रुपए के कोयले की चोरी होती हो, वहां पर किसी कोल माफिया के लिए पांच करोड़ दस करोड़ सुबह के नाश्ते की तरह होता है। फेंक दिया होगा पैसा, दे दी होगी सुपारी कि ये होमवर्क है, ये टारगेट है। आप पुलिस ने गिरफ्तार किया, तस्वीर ली, वायरल कर दिया। दूसरी बात यह भी कि यदि अरूप चटर्जी को ये मालूम होता कि पुलिस आई हुई है, सम्मान के साथ हमने अपनी जिंदगी में तीन मुकदमे झेले हैं। पटना में कई ऐसे मुकदमे आए जब पुलिस ने कहा कि आपके खिलाफ कोई शिकायत है, मैंने कहा कि आप आइए, मैं यहां मौजूद हूं।
बिल्कुल।
तरीका यह होता है, मैं बार बार कह रहा हूं कि जिस प्रकार से धनबाद की पुलिस ने एक्शन लिया, पूरी सक्रियता, पूरी चुस्ती अरूप चटर्जी के मामले में दिखा दी। ऐसा लगा कि जैसे शनिवार की रात को गिरफ्तार ना किया जाता तो अरूप चटर्जी पाकिस्तान भाग जाते, अरूप चटर्जी सऊदी अरब भाग जाते। ऐसा लगा जैसे कोई देशद्रोह का बहुत बड़ा मुजरिम हो, जो अलकायदा का सदस्य हो, जिसने कहीं बम विस्फोट कर दिया हो, जरूर से पकड़िए, जल्दी पकड़िए। रात बारह बज के बीस मिनट में उनके बेडरूम में घुस जाइए, उनके घर में कौन है, कौन महिला सो रही है, कौन अतिथि आया है। आप दरवाजा में यही तक कहने की नौबत नहीं आई। जो तस्वीरें वायरल हुई है उसमें आपने देखा होगा कि अरूप चटर्जी गंजी में है और हाफ पैंट पहने हुए हैं, यानी कि वो नींद में रहे होंगे। नियम यह कहता है पुलिस का कि किसी को पास कि आपके पास गिरफ्तारी का वारंट है, आप गिरफ्तार कर सकते हैं। न्यायालय का मैं सम्मान करता हूं, हाईकोर्ट का मैं सम्मान करता हूं, तमाम जो जुडिशरी से जुड़े लोग हैं उनका मैं सम्मान करता हूं, लेकिन आपने अपनी
बिल्कुल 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 इमरान, अब इमरान का रुख कर लेता है। जलाल, बिल्कुल सही कहा आपने, और सम्मान हम न्यायालय का तो करते हैं और हमें पता है कि न्यायालय में जाने के साथ ही ये तमाम जो धाराएं हैं वो कहां हवा हो जाएंगी, हमें भी इसका पता है पूरी तरीके से, क्योंकि एलिगेशन से जब गलत है तो जाहिर सी बात है वो टिकेंगे कहां, टिकेंगे कहां अदालत में। और अदालत में हमेशा सच को ही न्याय मिलता है, जो सच होता है उससे न्याय मिलता है, जो सच्चा होता है उससे न्याय मिलता है। इमरान का रुख कर लेते हैं। इमरान, एक बार फिर आपके पास पहुंच रहे हैं। इमरान, आ, इस तरीके से जितनी धाराएं लगाई गई हैं, अब ये अब अब की स्थिति क्या है, स्टेटस हम जानना चाहेंगे। जो आपने बताया कि dhanbad police ने गिरफ्तार किया, ठीक है चलिए गिरफ्तार कर लिया क्योंकि वारंट था, वो एक नोटिस था, सोच लीजिए अदालत का, वो आपको तामील करना पड़ेगा। अब आगे की चीजें क्या और किस तरीके से बढ़ेंगी? रविवार का दिन है वैसे तो आज।
अपने काम को अंजाम दिया और इस काम का अंजाम देने के दौरान जब साढ़े बारह बजे रात में आप किसी के घर पर प्रवेश करते हैं, उस दौरान आपके परिवार के लोगों को कॉन्फिडेंस में लेनी चाहिए थी, उनको कहना चाहिए था कि आपके खिलाफ जो पर्याप्त सबूत है, आधार है, इसी आधार पर हम आपके घर पहुंचे हैं। लेकिन परिवार के लोग घंटों पूछते रह गए कि किस मामले को लेकर के आप अरूप चटर्जी को गिरफ्तार करने पहुंचे हैं या उससे पूछताछ करने पहुंचे हैं। उसे कमरे से निकालने से पहले उसे कपड़े तक पहनने नहीं दिया गया था। dhanbad police की ये कार्रवाई जो है वो कहीं ना कहीं मानवता को शर्मसार करती है। कोई अपने परिवार के साथ अपने कमरे में निजी अवस्था में मौजूद है और आप उसे कमरे में ऐसे बाहर निकालते हैं और उसी तस्वीर को आप वायरल करते हैं। ये कैसी jharkhand police की सभ्यता है, ये कैसी छवि छवि है jharkhand police की। jharkhand police अपने कामों के लिए जाना जाता है, लेकिन जिस तरह से धनबाद की अगर हम बात करें, धनबाद में लॉ एंड ऑर्डर की अगर हम बात करें पंकज, तो कहीं ना कहीं एक अपराधी, एक गैंगस्टर सरेआम वीडियो फुटेज जारी करके खुलेआम राज धनबाद एस एस पी को धमकी देता है, जानकारी देता है कि उसे पकड़ने की दम हिम्मत है तो पकड़ करके दिखाए, लेकिन आज तक उसे पकड़ने की जद्दोजहद नहीं की जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
उसे पकड़ने के लिए नाको चने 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 चबाने पड़ते हैं। लेकिन एक ऐसे व्यक्ति को जो पत्रकार हैं, जो सच दिखाते हैं, वैसे सच जो तस्वीरों के माध्यम से होते हैं, हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में काम करते हैं, हमारे पास जो सबूत और जो तथ्य सामने आते हैं उसी के आधार पर हम स्क्रीन पर वो सारी तस्वीरें और वो सारी खबरें प्रेजेंट करते हैं, वो सारी खबरें खबरें दिखाते हैं। तो ऐसे में जब हम कोयले चोरी की खबरें अगर दिखा रहे हैं तो हमने क्या गलत किया? ऐसे में jharkhand के सबसे बड़े राजस्व के रूप में देश भर में jharkhand के कोयले की सप्लाई होती है। अगर अवैध रूप से यहां से कोयला माफिया जो है, चाहे वो राकेश ओझा हो या चाहे कोई भी हो, धनबाद का कोई भी चेहरा हो, अगर ये अगर इस तरह की चीजों पर अगर संलिप्त हैं तो इनकी भी जांच होनी चाहिए, इनकी जांच सेंट्रल एजेंसीज होनी चाहिए। आज अगर ई डी के दबिशें चल रही है राजधानी ranchi के विभिन्न जगहों पर अवैध खनन को लेकर के, तो अवैध कोयला की ढुलाई पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। हमने तस्वीरों के माध्यम से दिखाया कि किस तरह से ट्रक से हर एक बार जो है कितनी ट्रकें निकल रही हैं और कहां जा रही है ट्रकें, किनके आदेश पर ये सारी चीजें चल रही है। पंकज, धनबाद एक ऐसा जिला है जहां पर कोयले के खान के रूप में जाना जाता है, का, काले हीरे के रूप में जाना जाता है। यहां पर लोग पोस्टिंग के लिए मरते हैं, चाहे वो किसी भी लेवल के पुलिस अधिकारी है, चाहे छोटे से थाना प्रभारी से लेकर के एक सुपरिटेंडेंट तक सीनियर एस पी के रूप में यहाँ पर पदस्थापित है, या फिर दूसरे वैसे तमाम पुलिस पदाधिकारी, उनको पता होता है कि वो जब धनबाद जाएंगे तो उनको क्या मिलने वाली है यहाँ से, ये सारी चीजें हैं। तो इन सारी चीजों पर भी जांच होनी चाहिए कि आखिर यहाँ पर रह करके किनकी आय कितनी बढ़ी है, कितनी घटी है, कितना क्या कुछ हुआ है। धनबाद में जिससे कि लॉ एंड ऑर्डर है, इन पर भी समीक्षा होनी चाहिए। मुझे लगता है कि मैंने तमाम jharkhand police के बड़े अधिकारियों से बातचीत की थी, लेकिन शायद ही किसी अधिकारियों को dhanbad S S P ने कॉन्फिडेंस में लेकर के ये पूरी कार्रवाई की। मतलब आपके जो, जो कार्य करने की शैली है उसमें साफ तौर से चोरी दिखाई दे रही है। आप चोरी छिपे सारे काम को अंजाम दे रहे थे। एफ I R करने के बाद कौन सी इतनी बड़ी महत्वपूर्ण घटना हो गई थी, कौन सी ऐसी बड़ी महत्वपूर्ण किसी व्यक्ति की जान जा रही थी, किसने आपको ए के फोर्टी सेवन की नोक पर धमकी दे रहे थे, या फिर किसने आपके घर पर बमबारी की थी, जबकि धनबाद में कई बमबारी होती है, कई ए के फोर्टी सेवन चलते हैं, उन आज उन कांडों का क्या स्थिति है आज अब देख लीजिए पिछले पन्नों को पलट करके, तो शायद धनबाद एस एस पी के मुंह से आवाज नहीं निकलेंगे और न ही जवाब निकलेगा। लेकिन इस पूरे मामले पर धनबाद एस एस पी ने न सिर्फ टीम का गठन किया, बल्कि पूरी तत्परता से बड़ी टीम को लगा करके एक व्यक्ति को गिरफ्तार करने के लिए उसके आवास में भेज दी जाती है। और वहां पर जब कोई व्यक्ति पूछता है किस आधार पर किस लिए उठा रहे हैं, तो उनको बताने के जद्दोजहद नहीं किए जाते। यहां तक कि लोकल थाने को भी कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया। लोकल थाने को कब जानकारी दी गई? जब आपने रेड समाप्त कर करके वापस गोंडा थाना पहुंचते हैं, लिखित आवेदन को जो पेपर का कार्रवाई है उन तमाम चीजों को कार्रवाई करके आप चले जाते हैं।
हम्म
मतलब साफ तौर से है कि आपके कार्यशैली में चोरी थी, आपके कार्यशैली में बेईमानी थी, आपके कार्यशैली में वो सारी कमियां थी जिनको आप छिपाना चाह रहे थे, लेकिन वो दबेगा नहीं, क्योंकि news eleven सच है तो दिखेगा टैग के साथ लगातार राज्य की जनता की जो इशू है, जो मुद्दे हैं, उसको उठाता रहा है, चाहे वो रेमडेसिविर का मुद्दा हो, अवैध खनन का मुद्दा हो, चाहे कोयले की बाजारी का मुद्दा हो, लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, तमाम मुद्दों पर न्यूज news eleven ने मुखरता से अपनी बातों को रखा। और इस बार फिर से धनबाद से ही नहीं, राज्य भर से वैसे कभी भी जो भी भ्रष्टाचार से जुड़ी खबरें आएंगी, news eleven प्रमुखता से सारी खबरों को दिखाता रहेगा। ये कभी डरने वाले नहीं, हम कभी डरने वाले नहीं है, ना ही हम कभी पीछे हटेंगे, क्योंकि जिस तरह से दबाने की कोशिश की गई है, पत्रकारिता में कहा जाता है कि निष्पक्ष होकर के अपने काम को अंजाम दीजिए, और इस अंजाम देने के दौरान कोई
हम आपको बता दें कि इस पूरे मामले की भर्त्सना होने लगी है। dhanbad police की कार्यप्रणाली पर सवाल उठने लगे हैं। कई राजनीतिज्ञों की ओर से प्रतिक्रिया यह है कि आखिर ऐसा क्यों किया पुलिस ने। प्रतिक्रिया आपको दिखा रहे हैं एक एक करते हुए, राजनीतिक प्रतिक्रिया आनी शुरू हो चुकी है।
news eleven के संस्थापक और सर्वे सर्वा तो पत्रकार भी हैं। मैं उस समय से जानता हूं जब सहारा में वो पत्रकार हुआ करते थे, उस समय से जानता हूं। तो वैसे पत्रकार को गिरफ्तार करना मुझे समझ में नहीं आता है। और किसी ऐसे व्यापारी के शिकायत पर जो खुद का जो धंधा करता है, वो क्या करता है, कैसा धंधा करता है, ये सर्वविदित है। तो वैसी स्थिति में मैं यही कहूँगा कि jharkhand के अंदर ये लोकतंत्र पर प्रहार है और लोकतंत्र का चौथा स्तंभ हमारा मीडिया है। तो ऐसे मीडिया कर्मी, वैसे पत्रकार पर जिस प्रकार गिरफ्तारी हुआ है और जिस प्रकार मैं देख रहा हूँ फोटो में कि वो अंडरवियर और गंजी में है, उन्हें कपड़ा भी पहनने का मौका नहीं दिया गया, जैसे कोई बहुत बड़े क्रिमिनल हो। तो पुलिस जो व्यवहार किया है ये सरासर गलत गलत है। और तो मैं तो कहूँगा कि ऐसे पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई होनी चाहिए जो इन्हें इस स्थिति में गिरफ्तार करने का काम किया है। लेकिन सरकार क्या करे मैं नहीं कह सकता, हम लोग मांग कर सकते हैं।
पुलिस के द्वारा पुलिस के द्वारा जिस तरह से कार्रवाई की गई है, बिल्कुल एक ऐसे सम्मानित व्यक्ति के साथ इस तरह की कार्रवाई बिल्कुल उचित नहीं है। एक अच्छे सम्मानित और news eleven के इतने वरिष्ठ और जिनके कहे कि सी एम डी के साथ इस तरह का व्यवहार बिल्कुल ही पुलिस के द्वारा जो किया गया है उचित नहीं है। आ, किसी भी सम्मानित व्यक्ति के साथ बहुत सोच समझ के उचित कार्रवाई पुलिस के द्वारा किया जाना चाहिए।
पूरे राज्य में अराजकता की स्थिति है और बड़े बड़े अपराधी यहाँ अपराध करके खुलेआम घूम रहे हैं। हत्याएं, बलात्कार अपने चरम पर है। लोग चैलेंज कर रहे हैं पुलिस को, खुलेआम चैलेंज कर रहे हैं। और ऐसे में एक पत्रकार को रातों रात अपराधियों की तरह अरेस्ट करना कहीं न कहीं से एक दिखाता है कि इसमें पीड़ित को न्याय देने की जगह कुछ इंटेंशन के साथ ये कार्रवाई की गई है, ऐसा लगता है, प्रतीत होता है। आ, बाकी पत्रकार निर्भीक रहे, पत्रकार को किसी प्रकार का भय न हो। ये लोकतंत्र का चौथा स्तंभ मजबूती के साथ खड़ा होकर के लोकतंत्र की रक्षा में।
तमाम राजनीतिज्ञों की ओर से प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई और सबने यही कहा है कि आखिर एक पत्रकार को कोई कैसे धमका सकता है, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ को कोई कैसे दबाने की कोशिश कर सकता है। क्या कोई पत्रकार इतना बड़ा अपराधी तो नहीं होता है कि उसे उसे आप इस तरीके से रात के अंधेरे में उठाते हैं, मानो मानो उसने कोई बहुत बड़ा क्राइम किया हो और अगर उसे रात में गिरफ्तार नहीं किया जाए तो सुबह फिर वो अंतर ध्यान हो जाएगा, गायब हो जाएगा, फरार हो जाएगा।
एक तकनीकी तकनीकी गलती हुई थी प्रतिक्रिया में। सीपी सिंह कह रहे थे कि सर्वे सर्वा, देखिए हम बता दें एक बार फिर से, news eleven Bharat के सर्वे सर्वा नहीं है, वरिष्ठ पत्रकार है, सिर्फ वरिष्ठ पत्रकार है news eleven Bharat के, वो मालिक नहीं है। हो सकता है सीपी सिंह को जानकारी ना हो, लेकिन आप देखिए, आप छवि आप देखिए जिस तरीके से एक मुखरता के साथ में शख्स, ये पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार अरूप चटर्जी रहा कि उसे news eleven मान लिया जाता है। ये ये होती पत्रकारिता, ये होती पत्रकारिता कि news eleven Bharat का वो पत्रकार है, वरिष्ठ पत्रकार है, संपादक है और उसे मालिक मान लिया जाता है। तो ये है, लेकिन मालिक news eleven Bharat के नहीं है। लेकिन जिस तरीके से dhanbad police ने news eleven के मालिक शब्द का जिक्र किया है, news eleven Bharat के मालिक अरूप चटर्जी गिरफ्तार करने की बात कही है, तो ऐसे में साफ तौर पर उसने news eleven Bharat को भी बदनाम करने के साथ में जुर्रत कर दी है। इस पर भी हम सवाल पूछेंगे, मानहानि का मुकदमा भी हम कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से आप news eleven Bharat के मालिक का जिक्र आप कर रहे हैं, तो news eleven Bharat के मालिक की ओर से आप पर मानहानि का मुकदमा भी कायम हो सकता है। खैर ये बात की बात होगी, लेकिन जिस तरीके से ये पूरा वाकया सामने आया है, शारिफ, एक बात जो लगातार हम बार बार कह रहे हैं यहां पर शारिफ, कि dhanbad police ने, चलिए ठीक है, dhanbad police ने एक कार्रवाई की, हमने दिखाया साफ तौर पर कि किस तरीके से शिवम हार्डकॉक से रात को ट्रकों के काफिले निकलते हैं, वो सबूत है, वीडियो सबूत है। चलिए पुलिस को लगता है कि वो ट्रक हमने पार करवाए होंगे, मान लिया। तो फिर ऐसे में जब मुख्यमंत्री hemant soren ने निर्देश दिया था कि राज्यव्यापी आप लोग अभियान चलाइए, पूरे राज्य में हर एक जिले में अवैध खनन के खिलाफ, अवैध बालू के खिलाफ, अवैध कोल खनन के खिलाफ, कोल कारोबार के खिलाफ में आप कार्रवाई कीजिए, उसी वक्त एस एस पी मना कर देते कि जी हमारे यहां तो सब कुछ ठीक है, धनबाद में तो ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा, क्यों नहीं मना किया था धनबाद एस एस पी ने, dhanbad police ने?
देखिए पंकज, dhanbad S S P इतने काबिल ऑफिसर है कि आपको जैसा पता है कि एक हाथ से ताली नहीं बजती है, मेरे एक हाथ में माइक है नहीं तो मैं जरूर उनके लिए ताली बजाता। इतने काबिल ऑफिसर है। प्रिंस खान का नाम सुना होगा आपने, एक कुख्यात अपराधी है जो लगातार वीडियो जारी कर कर धमकियां देता है, पुलिस को चुनौती देता है, आज वो खुलेआम घूम रहा है। अरूप चटर्जी एक पत्रकार है जो कई दशकों का अनुभव है उनको पत्रकारिता के क्षेत्र में, रिपोर्टिंग से लेकर संपादकीय तक का उनको अनुभव है और उन्हें एक अपराधी की तरह गिरफ्तार किया गया। अगर एस एस पी धनबाद इतने काबिल ऑफिसर है तो प्रिंस खान आज सलाखों के पीछे क्यों नहीं है, सवाल यह है। जो दूसरी बात है कि जो लगातार हम बात कर रहे हैं कि कार्रवाई पर जिस तरह से किया गया है और जिस तरह से फोटो लीक की गई है, वहां कोई मौजूद नहीं था, फोटो क्लिक करके उसे लीक किया गया। किसके इशारे पर dhanbad police काम कर रही थी, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि फोटो जो लीक हुआ है वहां से वो पुलिस के द्वारा किया गया, तो किसके इशारे पर, किस आका को प्रसन्न करने की कोशिश की जा रही थी जिसका निर्देश आदेश एस एस पी धनबाद ने दिया था। तीसरी बात जो महत्वपूर्ण है पंकज, कि लगातार जो खबरें धनबाद में कोयले से संबंधित हम दिखा रहे थे वो हमारे स्क्रीन पे है, हमारे लाइब्रेरी में मौजूद है। उन खबरों को लगातार, हमारा मनोबल टूटा नहीं, हम उन खबरों को लगातार दिखाएंगे, हम फिर उन खबरों को दिखाएंगे। अभी आपके आपसे चर्चा से जब हम दूर होंगे, हटेंगे, दूसरे सहयोगी हमारे जगह आएंगे तो फिर उन खबरों को हम दिखाएंगे
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ वही तो वही तो वो तो वो तो हम नाट रूपांतर कराते हैं। एस एस पी साहब को लगता है नाट रूपांतर है, तभी तो उन्होंने कहा है कि सबूत से छेड़छाड़ करते हैं अरूप चटर्जी, वो नाट रूपांतर होता है जो कोल माफिया, जो साइकिल से चोरी होती है या कोल माफिया होती है शायद। खैर आप कंटिन्यू कीजिए शरीफ।
तौर पर। और इस पूरी कार्रवाई में जो चीज जो चीजें हुई है, जो लूप होल्स हैं, उन लूप होल्स को भी दिखाएंगे हम, और कानून क्या कहता है और कानून का कितना पालन किया गया है और जिस तरह से गिरफ्तारी हुई है उन तमाम चीजों को दिखाएंगे। और जनता भी अब सवाल पूछ रही है, आपने रिएक्शंस दिखाए हैं कि रिएक्शंस आने शुरू हो गए। ये पक्ष विपक्ष की बात नहीं है, ये बात है कि कितना आपने कानून का पालन किया है, कानून का पालन नहीं हुआ।
बिल्कुल
क्या कानून का पालन किया जाता अपराधियों की गिरफ्तारी में? नहीं, आप बैकफुट में रहते हैं और एक पत्रकार को अरेस्ट करने में आप इतनी ईगरनेस दिखाते हैं कि आप रात में उसके घर पर पहुंच जाते हैं, घर में कौन है कौन नहीं है, फोटोज लीक करते हैं। मतलब आप खुद माफिया की तरह काम कर रहे हैं। पुलिस अगर माफिया की तरह काम करने लगेगी तो माफियाओं का मनोबल बढ़ेगा और ऐसे ही माफियाओं का संरक्षण पुलिस को प्राप्त। अभी तक हम कहते थे कि माफियाओं को पुलिस का संरक्षण प्राप्त है, मगर पुलिस को अब माफियाओं का संरक्षण प्राप्त है, यह कहना ज्यादा बेहतर होगा पंकज, क्योंकि इस पूरे प्रकरण में वही देख, देखा जा रहा है कि पुलिस किसी के आदेश निर्देश का पालन करते हुए कार्रवाई कर रही थी, फोटो लीक करती है, इकतालीस ए का पालन नहीं किया जाता है, जिस तरह से गिरफ्तारी की जाती है आनन फानन में लेकर मूव कर दिया जाता है, जवाब नहीं मांगा जाता है, कोई अपराधी नहीं। अरूप चटर्जी, दशकों का अनुभव पत्रकारिता की, जमीन से जुड़ा पत्रकार अरूप चटर्जी, और हजारों लाखों लोगों को उन्होंने इंसाफ दिलाया, उनकी पत्रकारिता ने इंसाफ दिलाया।
बिल्कुल,
और वैसे तमाम लोग हमारे ऑफिस पहुंच रहे हैं और उन लोगों को भी हम रूबरू कराएंगे अपने दर्शकों से, अपने जनता से। और रिएक्शंस तो आने शुरू हो गए और ये रिएक्शंस अब बढ़ेंगे, इन रिएक्शंस का सैलाब आने वाला है पंकज। और किसी भी, जितने सारे आप हमारे सहयोगियों के साथ जुड़े हुए, किसी के भी माथे पर आप शिकन नहीं देखेंगे, क्योंकि हर एक संवाददाता, हर एक एम्प्लॉय जो खड़ा है वो अरूप चटर्जी बनकर खड़ा है और हम अरूप चटर्जी बनकर खड़े रहेंगे उसी मजबूती के साथ। जैसा आज पुलिस वैन में अरूप चटर्जी की आवाज गूंज रही थी, उसी मजबूती के साथ हमारी भी आवाज गूंजेगी और हम सच को सच कहने का मादा रखते हैं और सच को सच कहते रहेंगे।
गूंजेगी क्या शरीफ, गूंजती रही है और उसी गूंज से तो तकलीफ हो रही होगी शायद dhanbad ssp को, उसी से तो तकलीफ हो रही थी। और बिल्कुल सही बात कही थी अजय लाल ने कि खबर यह है कि कोल माफियाओं के बीच में मिठाइयां बटी है। सोचिए आप अंदाजा लगाइए, गिरफ्तारी होती है, फोटो लीक की जाती है, यानी कि टारगेट अचीव्ड बताया जाता है कि जी गिरफ्तारी हो गई हमारी, फोटो अचीव्ड, टारगेट अचीव्ड हो गया हमारा, उसका मिठाई बंटने की खबर अजय लाल देते हैं। खैर इन सब के बीच में हम आपको एक रिपोर्ट दिखाना चाहते हैं, वो रिपोर्ट वो रिपोर्ट जिसके बाद से धनबाद में कोल माफिया में खलबली मची, dhanbad police परेशान हो गई कि आखिर आखिर कैसे news eleven Bharat के पास ये तस्वीरें पहुंची, अब तो हमें कार्रवाई करनी पड़ेगी। लेकिन कार्रवाई करने की बजाय dhanbad police ने उस खबर को दिखाने वाले, उस खबर को चलाने वाले, उस सबूतों को रिपोर्ट के माध्यम से बताने वाले अरूप चटर्जी पर ही कार्रवाई कर दी। क्या था वो रिपोर्ट, हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए क्या गलती news eleven Bharat की, क्या गलती अरूप चटर्जी की, आप खुद तय कीजिए।
कोयला के काले कारोबार के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, शिवम हार्ड कोक के संचालकों पर प्राथमिकी दर्ज। राकेश कुमार, राजीव ओझा समेत सभी संचालकों पर एफ I R. जिला खनन पदाधिकारी ने दर्ज कराई प्राथमिकी। कोयलांचल धनबाद में कोयला के काले कारोबार के खिलाफ बड़ी कार्रवाई हुई है। अवैध कोयला के कारोबार की शिकायत पर शिवम हार्ड कोक प्राइवेट लिमिटेड में प्रशासन ने छापेमारी की। गुरुवार को जिला खनन पदाधिकारी के नेतृत्व में बारह घंटे के भीतर दो बार छापेमारी की गई। इस दौरान कोयला का अवैध स्टॉक पाया गया, जिसके बाद जिला खनन पदाधिकारी ने शिवम हार्ड कोक के संचालकों पर एफ I R दर्ज कराया। शिवम हार्ड कोक के संचालकों पर दर्ज कराई गई प्राथमिकी। राकेश कुमार, राजीव ओझा समेत सभी संचालकों पर एफ I R. अवैध तरीके से कोयला बेचने का आरोप, बिना अनुमति कोयला प्राप्त करने और बिना चालान बेचने का आरोप। डी एम ओ खान निरीक्षक सर्वे ऑफिसर ने किया था निरीक्षण। धनबाद के गोविंदपुर थाना क्षेत्र में शिवम हार्ड कोक कंपनी है, जिस पर अवैध तरीके से चोरी का कोयला खरीदने और बिना ई चालान के बेचने की शिकायत मिली थी। इसी आधार पर गुरुवार को प्रशासन और खनन विभाग की टीम ने कार्रवाई की, जिसके बाद कंपनी के संचालकों पर एफ I R दर्ज कराया गया। news eleven Bharat के धनबाद से बंटी की रिपोर्ट।
तो इस रिपोर्ट में आपको कहां से यह गलत लगा कि हमने खबर गलत दिखाई है? जो ट्रकों के काफिला आपने देखे, अगर वो गलत होते, फैब्रिकेटेड होते, वो जो तस्वीरें हमने आपको दिखाई रिपोर्ट में, अगर वो गलत होते तो फिर प्राथमिकी दर्ज क्यों हुई थी? आखिर क्यों जिला खनन पदाधिकारी वहां पर पहुंचे थे और उसे सही पाया था? क्यों, आखिर कैसे रात के? लेकिन अब सवाल, लेकिन वही तो, यही तो यही तो क्यों जिला खनन पदाधिकारी ने तो कार्रवाई की, लेकिन ये बात dhanbad police को नागवार गुजरी कि अरे हमारे हम तो संरक्षण देने वाले हैं, हम जिसे संरक्षण दे रहे हैं उसके खिलाफ कार्रवाई कैसे हो सकती है, प्राथमिकी कैसे हो सकती है, वो भी news eleven Bharat के दिखाए जाने के बाद। news eleven Bharat के खबर पर हम कैसे कार्रवाई करते हैं, कैसे कार्रवाई हो सकती है? और इसलिए news eleven Bharat को लपेटने की कोशिश की, डराने की कोशिश की, लेकिन अरूप चटर्जी ने साफ कह दिया है कि हम तो डरेंगे नहीं। तो अरूप चटर्जी, तो रात के बारह बजे उनकी गिरफ्तारी होती है। आखिर रात के बारह बजकर बीस मिनट पर किसी के बेडरूम से गिरफ्तारी क्या न्याय संगत है? क्या ये नेचुरल है? क्या कोई ऐसा वो माफिया था? क्या वो कोई ऐसा अपराधी था? क्या कोई ऐसा सामाजिक तत्व था? क्या वो इतना बड़ा कोई क्रिमिनल था कि उसकी गिरफ्तारी बहुत जरूरी हो गई थी कि रात को बारह बजकर बीस मिनट पर जब वो अपने शयन कक्ष में, बेडरूम में सो रहा होता है, उस वक्त उसे गिरफ्तार किया जाता है?
सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस को दायर एफ आई आर में लगाई गई थी धाराएं स्पष्ट नहीं है कि आखिर उन धाराओं को लगाने के पीछे का मकसद क्या है। हम तो तस्वीर दिखा रहे थे तो एविडेंस से छेड़छाड़ कैसे हो सकता है? हम तो अपने शब्दों से चोट करते, आखिर वो शस्त्र कैसे हो सकता है? आखिर dhanbad police की ओर से गिरफ्तारी में इतनी जल्दबाजी क्यों की गई? ऐसा ऐसी जल्दबाजी मानो कि वो उस जिले का सबसे आखिरी लंबित कांड हो जो वर्षों से सुलझाया नहीं जा सका हो, और उस लंबित कांड को जल्द से जल्द सुलझाकर dhanbad police, धनबाद के एस एस पी अपने जिले को क्राइम फ्री दिखला देना चाहते थे, जिसके बाद उन्हें कोई तमगा मिलता। इतनी जल्दबाजी में गिरफ्तारी क्यों होती है? एक पत्रकार के साथ आखिर अपराधियों जैसा बर्ताव क्यों किया जाता है कि उसे कपड़े तक पहने नहीं दिए जाते हैं और वो जिस रूप में अपने बेडरूम में सोया होता है उसी रूप में उसे गिरफ्तार किया जाता है और वैसी तस्वीर उसी हालत में तस्वीर तक वायरल कर दी जाती है। आखिर कौन था वहां पर? पुलिस तो थी, क्यों किया पुलिस ने ऐसा? किसी पत्रकार की ओर से पैसे की मांग की गई तो इसकी लिखित सूचना कंपनी के मुख्यालय में क्यों नहीं दी गई? अरूप चटर्जी कंपनी में एक पत्रकार की हैसियत से है तो कंपनी के मालिक को क्यों दर्शाया गया उन्हें कंपनी के मालिक है वो? ऐसे में dhanbad police को सवाल जवाब देना पड़ेगा कि news eleven Bharat के मालिक के खिलाफ आपने खबर क्यों एक तरीके से यहां पर बताया कि हमने news eleven Bharat के मालिक को गिरफ्तार किया है, दर्शाया आपने। आखिर कंपनी को किसी प्रकार की सूचना दिए बिना कार्रवाई कैसे हो जाती है, क्यों की गई? क्या dhanbad S एस पी कोयले की तस्करी और अवैध व्यापार की खबर दिखाए जाने से आहत है? क्या धनबाद प्रशासन जिले में चल रहे कोयले के अवैध कारोबार से अनजान है या उन्हें लगता है कि धनबाद में सब कुछ ठीक है? क्या मीडिया संस्थानों की ओर से कोयले के अवैध कारोबार की खबर दिखाना जाना भी गलत है, भ्रामक है? क्या जो हम तस्वीरें दिखाते हैं कोल माफियाओं के, कोयला चोरी के, क्या वो फैब्रिकेटेड होते हैं या फिर वो नाटक रूपांतर होते हैं? dhanbad police से साफ कर ले। dhanbad police को ऐसा क्यों लगता है कि हमारे पास जो तस्वीरें होती है वो गलत होती है, डॉक्टर्ड होती है? क्या धनबाद जिला प्रशासन अरूप चटर्जी को गिरफ्तार करके अपने कारनामों पर पर्दा डालने की कोशिश कर रही है ताकि अरूप चटर्जी के जरिए तमाम पत्रकारों को, तमाम मीडिया संस्थानों को, तमाम मीडिया हाउसेस को, हर तरह के पत्रकारों को डरा दिया जाए कि अगर आपने भी ऐसा करने की हिम्मत की तो आपके साथ भी ऐसा होगा, आपने जुर्रत की तो ऐसा होगा। जब राज्य के इतने बड़े पत्रकार के साथ हम ऐसा कर सकते हैं तो फिर आपकी बिसात क्या। बाकी मीडिया के लिए भी एक संदेश देने की कोशिश की dhanbad police ने शायद। क्या dhanbad एस एस पी की कार्रवाई मीडिया की स्वतंत्रता पर हमला नहीं है कि आप मीडिया में कोई खबर दिखाई जाती है उसके बाद उस पर संज्ञान लेने की बजाय उस मीडिया पर ही आप कार्रवाई कर डालते हैं? अरूप चटर्जी की गिरफ्तारी मीडिया को धमकाने और डराने के लिए की गई कार्रवाई तो नहीं है? क्या dhanbad एस एस पी ने सत्ताईस जून से पहले पेंडिंग सभी वारंट पर कार्रवाई कर ली है?
तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो हम लगातार पूछ रहे हैं dhanbad police से, धनबाद के एस एस पी से, लेकिन इन सब के बीच में हम आपको वो बयान सुनाते हैं अरूप चटर्जी का जब उन्हें गिरफ्तार किया गया था और तब बिना डरे बिना झुके उसी तरीके से उसी बुलंद आवाज में आंखों में आंखें डालकर अरूप चटर्जी ने कहा कि आप मुझे फिलहाल गिरफ्तार कर रहे हैं, लेकिन जिस सच को
करोड़ का सारे लोग मिलकर दो हजार करोड़ का कोयला चोरी किया। तो भैया काहे नहीं हमको बोलने काहे नहीं दीजिएगा आप लोग, हमको बोलने काहे नहीं दीजिएगा, बोलने दीजिए हमको।
सर इसमें एस एस पी की भी भूमिका है क्या?
एकदम मेन एस एस पी का भूमिका है, मेन एस एस पी का भूमिका है।
सर
कोयला चोरी का उद्भेदन किया था हम लोगों ने, इसके लिए ये घटना घटी। और धनबाद में दो हजार crore का कोयला चोरी हुआ है, धनबाद में दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है और इसको हम लोगों ने पर्दाफाश किया था और आगे भी करता रहूंगा।
sir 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 तो इधर बताया सर। जी
हमें जेल से डर नहीं है, हमें जेल से डर नहीं है। आप भेज रहे हैं गोविंदपुर, निरसा, धनबाद, बागमारा, सब जगह में कोयला चोरी हुआ है। और एस पी यहाँ का एस पी यहाँ के मुख्य जो एस एस पी है, उन्होंने जम के दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है, हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है, दो हजार करोड़ का।
sir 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 थोड़ा इधर भी सर। चलिए हटाइए।
सारे लोग मिलकर दो हजार करोड़ का कोयला चोरी किया। तो भैया काहे नहीं हमको बोलने काहे नहीं दीजिएगा आप लोग, हमको बोलने काहे नहीं दीजिएगा, बोलने दीजिए हमको।
सर इसमें एस एस पी की भी भूमिका है क्या?
एकदम मेन एस एस पी का भूमिका है, मेन एस एस पी का भूमिका है।
सर
कोयला चोरी का उद्भेदन किया था हम लोगों ने, इसके लिए ये घटना घटी। और धनबाद में दो हजार crore का कोयला चोरी हुआ है, धनबाद में दो हजार करोड़ का कोयला चोरी हुआ है और इसको हम लोगों ने पर्दाफाश किया था और आगे भी करता रहूंगा।
sir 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 तो इधर बताया सर। जी
हमें जेल से डर नहीं है, हमें जेल से डर नहीं है। आप भेज रहे हैं गोविंदपुर, निरसा, धनबाद, बागमारा, सब जगह में कोयला चोरी हुआ है। और एस पी यहाँ का एस पी यहाँ के मुख्य जो एस एस पी है, उन्होंने जम के दो हजार करोड़।
sir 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 थोड़ा इधर भी सर। चलिए हटाइए।
अरूप चटर्जी के इस बेबाकी को आपने सुना, उनकी निर्भीकता को सुना, बिल्कुल वही निर्भीकता वही बेबाकी हमारे लिए ऊर्जा का काम करता है। इसलिए news eleven Bharat लगातार ऐसे खबरों को दिखाता है, लेकिन कुछ लोगों को वो खबरें दिखाया जाना गलत लग जाता है, बुरा लग जाता है, उसके बाद वो हमला करते हैं, जैसा dhanbad police ने किया, जैसा dhanbad एस एस पी ने किया। एक छोटे से
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।